हेलो गाईज मैं आप लोगों के लिए एक न्यों क्यूट सी सीरीज लेकर आगी हूँ जिसके स्टार्टिंग में हमें हमारी फीमेर लीड चल्मी रन दिखाई जाती है जो क्लास में ही सोई होती है पर वो अपना एक ड्रीम देख रही होती है जिसमें बहुत अच्छी डिजा सुनकर्य लगते हैं के भूच साथ़ डिफिकर्ट होता है और gros करता है अब इतनी बदी करेक्टर शॉंगवे भी आ जयता है जो क्लास से काफी लेड हो चुका था और ससली करने के बार जैसे ही जाकर बैटने वाला होता है तो सह करना लगते हैं कि वह चैनमीर नम की कर दो तो वो भी अपनी एक को अपने फेस से ऊपर कर दी है और सर भी हैं तुमने म्याथ के बारे में वीडेंक बोला है सर अपना लैक्टे देने के बाग वह से čले जाते हैं पर जैसे ही चैनमीर्ण केरा से बाही रात ला थो उसके पीछे-पीछे शोवए भी आ जाता है जिसे देखका वह कहाँ लगती कि तो मेरे पीछी क्यों आ रहे हो मैंने ऐसा भी क्या कर दिया है और वैसी मुझे फ्लू है तो तुम्हें भी फ्लू हो जाएगा तो वह कहाँ लगते कि मुझे इससे फरक नहीं पड़ता तुमने मुझे बाए कहाकर क्यों नहीं आई थी फाइनली मैंने तुम्हें दो साल बात और छे महीनों बात देखी लिया और तो मेरे हाँ खुदी लग गई तो वह कहने लगती है कि मैंने बाए इसले निकाह ये कहकर वहाँ से भागने लगती है तो आगे सामने ट्री होता जिसे देखकर वह वह वहीं पर उचाती है तो बारा से उसे शोवे की बाते सुननी पड़ती है और जैसे वहाँ से भागने की ट्राय कारी होती है तो शोवे उ खाय जाता है जो अपने डाम के रोम में पहुंचता है तो वहां पर पहले से एक लड़का उसका रोमेट शायों से आगे से कहीं लगता है कि क्या तुम एक लड़की शायों से मिलकर आए हो तो वह कहीं लगता है कि नहीं मैंने उसे जानता जबकि वह उसे जानता था पर उसे के बाद तो शाओवे को गुसा आ जाता अपना बैक दिवार के साथ जोर से मारता है इदर साई लड़कियां अपने रों में एक लड़की शुमाओं के बारे में बात कर रहे होते हैं कि वो बहुत ही ज़्यादा प्यारी है और पूरे स्कूल में आने से पहले ही पॉपुलर ह होते हैं और उनसे काफी ज़दा प्यार से बात करती है चैनमी जब क्लास में होती है तो क्लास एंड होते साथ इस सर के पस कॉस्ट्रिंग वगरा करने के लिए चली जाती है क्योंकि उसे शौवे के सामना ना करना पड़े और से नहीं बुला पाता अब विचारी जहां जह कर रहोगी कि तुम मुझे बाई कहकर क्यों नहीं गई थी तुम्हें एट लिस्ट गुडबाई कहकर तो मुझे जाना चाहिए तर आखिर हम गल्फेंड बॉइफरेंड थे पर वो तो उसकी इस बात का आंस नहीं देती बलके उसके हाथ पर काट कर वांसे भाग जाती है अ बात सुनकर चैन मीरान कहने लगती कि मुझे क्या पता वो मेरे पीछे क्यों पड़ा है हाट टाइम मेरे पीछे आ जाते है तो मैं उससे भागती फिर रही हूँ अब उसके एक दूसरी रूमिट उसको आकर एक इन्विटेशन कार्ट दे रही होती है जो चैन के लिए आया में इंग्लिश के वर्ड की भी स्पैलिंग मिस्टेक थी जिसे देखने के बाद वह कहने लगते हैं कि जाओंगी तो मैं हूँ पर यही प्रेयर के कार्ड जो हो वो बिल्कुल अंता हो जाए मेरा इंविटेशन कार्ड देखते हुए और सच में बिल्कुल ऐसा ही होता है उ आप तो मुझे यहाँ पर ले आते हो और पेपी नहीं खरतें बाकी व्ल्ओगर्स वग़ेरा जो भी आते हां वो तो अपना कॉंटेंट यहाँ सर्कार चले जाते हैं और देखें आम उसी सेलेक्शन करवाने के बाद भी कुछ भी पे नहीं करते तो उसके डैट कहने लगत उसके डाट अपने एसिस्टेंस हैं कि तुमने बोला था कि शौवे बड़ा हो गया है पर यह नहीं बोला था कि उससे पैसुसे प्यार हो गया है अब शौवे जब अपने डाट के पास एक तूसरी जगापर आता है वहां पर वह चैनली को देख लेता है उससे देखने के में एक साथ है तब चैनली ने बताया था कि उसका ड्रेम है कि वो हैंग चैंग चीम में जाए और वही की एक मेर्इंड डिजाइनर बन जाए उसकी ड्राइम भी काफी एकyssी थी जैनली लोगों काफी अच्छे से समझा रही होती न चीजों के बारे में लोग भी काफी के दिखा जाते जो अपना ड्रीम क्या है अब इसी में सब अपना ड्रीम बता देते हैं और हैंक चेंची में जाना है बट वहां पर जानी पारी पर वहां जाने की मैं फॉल ट्रॉय करूंगी तो बाकी सब भी शुमाओ को पहचान लेता है, शुमाओ तो बहुत ज़्यादा खुश हो रही होते हैं कि इसे मैं अभी तक याद हूँ, और वो बास्केट बॉल का करेकर वहां से चला जाता है, क्योंकि वो काफी बीजी था, अब वो जब अपने दोस्तों के पहुंचता है, तो उसके द इंबैसिटर के लिए साइनाप किया हुआ है, तो तुम्हें भी हमारी हल्प करनी होगी, गेंस वगरा में पार्टी स्पेट करके, पर वो तो उसे साफ मना कर देता है, यह बास सुनकर उसे याद आता है, कि जब उसने शावे से बोला था, तो शावे ने भी साफ मना कर दि जाओगी, अब वो अपने फेस के बारे में बास सुनकर कि मैं अपना फेस का यूज़ करूँ और प्यारे पन का, तो वो उसके पाउं पर अच्छे से पाउं दे कर वहां से चली जाती है, बाजियंग जब अपने रोम में आया होता है, तो वही पर उसके पास शायो भी आ जाता है कि अगर कोई भी अलक्षन में काम नहीं कर रहा तो मैं अलक्षन के लिए खड़ा हूंगा, ये बास सुनते ही, जायां कर तो दिली नहीं मारा होता, इसलिए पीछे से जब शायों आते तो वह से दुबारा से कहने लगते कि क्या तुम ने इस बारे में सोच लिया क कि तुम election के investor बनोगे या नहीं तो वह कहने लगता है कि में ज़रा भी इंट्रेस्टर नहीं हो दुबारा मुझसे मत पूछना ये बास सुनने के बाद शायों सबसे ज़्यदा शुhrा पर अपने आपको चुपाने क्र राय कर रही होते पहले पहन लेटी और फिर से वह उसी गृ्ट्ए इस पहली रही होती है तो वह उसको विडियो दिखा देता है तो अब तो मैं भी चार को दिखा दूंगा तो तुम और इन्प पहुम नहीं ज Deあり होगी तो वह कहांई लगती कि ने ऐसा नहीं करना मैं तुम्हें बताती मेला मुझे डीलम भी चुकी है क्या तुम मुझे सोचने का टाइम दे दोगे तो कहता है कि हाँ अराम से सोचो मैं भी वीडियो अपने पास रखूंगा यह काईकर वहां से चला जाता है अब शावे जब वापिस अपने रूम में आता है तो वो देखता है कि वो दोनों कैमपस की इंबैसिटर की बाते कर रहे थे जागों कहा रहा होता है कि वोट को अट्रक करना होता है पर तुम म मेरा पॉस्टर भी बना देगी इता चैनल मी दिखाया जाती जो फिर से क्लास में जब सोही होती है तो शावे भी उसे मेसेज करके कह देता है कि मेरे लिए जाकर पानी लेकर यह मेसेज पढ़ती वह जलती से खड़ी हो जाती है यह बार सुनकर से कहते है कि हाँ चली जाओ पर शावे को तो देखो वो कभी भी कलास में पानी नहीं पीता और तो में वाश्रिम जाने के पड़ी है चैनली कुछ तांग गुसा आ रहा होता है कि यही लड़का तो मुझे पानी लेने के लिए भेज रहा है शावे तो उसे बहुत ही जदा तंग करने लग गया था या पर शोवे कहते हैं कि मैं कैमपस इंबसेडर बनना चाता हूँ यह बास सुनकर शायों कर तो दिली तूट जाता है और कहने लगता है कि तुम मेरे मेरे में बस हाइट का डिफरेंस है पर आगे से शोवे कहने लगता है कि कुछ और भी डिफरेंस है अब यह बास सुनने के बाद वो तो वहाँ से चला जाता है आप शौवे को इस तरह देखते देखकर चैनली कहने लगते हैं कि अब यह मत कहना कि तुम भी कैमपस इंबेसिडर बन चुके हो तो वह कहने लगता है कि हाँ चैनली कहती है कि पर मैं इस चीज में तुम्हारी कोई भी हेल्प नहीं करू वह मेरे डॉम के बाहिर दस मिनट में पहुंच जाना चाहिए यह बास उनको वह कहने लगती है कि दस मिनट अगर मैं भाग कर भी जाओना तो दूसरे वाले गेट से ला नहीं सकती तो तुम्हारे तक कैसे पहुंचाओंगी पर यह शौवे का मसला नहीं था इसलिए वह व गाते हैं कि जो मेरे डिपार्टमेंट के साथ वाला डिपार्टमेंट यहां ना वहा की मेरे फ्रेंट है वह इसकी बारे में जाना चाहती इसलिए बास मैं इसकी इनफीर ने रही थी तो वह भी इसकी बात पर यकीन कर लेता है साभी लड़कों का radical चुपके चुपके काम क चाहिए ओपर शाओवे की कोई चीज छूंडी होती जो से वहां पर नहीं मिलती पर इतने में से शाओवे का मैसे ज़रूर आ जाता है कि जैसी मैच एंडो तो मुझे यहां पर नजर आजनी चाहिए वो भी पानी लेकर अब उसका यह मैसिज पढ़कर चैंकर लगती है कि इस सब उसके बाकि टीमेट्स भी देख रहे होता है वह आप पहुंच आपर शाओवय बैग होता है उसके बैक से उसका वाल जैसे ही पकड़ लेती है थो जियागो से देख लेता है कि तुम यहाँ से पानी की बोटल लेने के लिए आई हो वो तो खतम हो गई पर आपने पास से पानी बोटल दे देता है कि यह देना जैसी वो उससे पानी की बोटल पकड़ती है तो वहांसे मूचोपा कर लेता है और कहने लगता है कि तुम यहां से वीडियो डिलीट करने के लिए आई हो ना वह पहले से मैंने डाल दिया तो तुम अब डिलीट नहीं कर सकती पर चैनल से पूछे लगती है कि तुम्हारे मुबाइल का पासवर्ड अभी तक मेरी डेट ऑफ बर्त क्यूं है तो वह हौँ परोड़ के लिए से अलरची तसलिए वा किसी लड़की से पानी ने लेता था बर्गि जाकर श वो से ठाई साल बाद वापीस आजए तो आप उसका क्या करोगे तो मैं तो काफी experience होगा क्यूंकि तुम तो स्कूर की इतनी प्यारी लड़की हो और काफी जदा dates वगेरा भी कर चुकी होगी तो वह कहीं लगती ही कि मैंने कभी भी किसी से प्रेक अप ने किया और नहीं किसी का मेरे सब बेक अप हुआ है तो मुझे इस चीज़ का कैसे बता होगा अब इन दोनों की बाते सुनकर उनकी तीसी रूमिट कहीं लगती है कि तुम दोनों को ना अपने बॉइफरेंट डून लेने चाहिए इस तरह अपने एक्स बॉइफरेंट की discussion नहीं करनी पड़ेगी गे कहकर वो अपने बॉइफरेंट के लिए खाना लेकर चली जाती है वो तो चली जाती है पर इसके बाद चैन को शौवी का मेसेज हा जाता है जो से कह रहा होता है कि इतने बचे इस जगा पर पहुंच जाना अब उसका मेसे तेकने के बाथ तो चैन की हालतो बो बी के इदे रोग दिखाए जाती है जो अपने बॉइफरेंड फैंक माउं के पास आ गई थी उसका बॉइफरेंड तो उससे बुला भी नहीं रहा होता जबकि वो इसके लिए इतना चाहा खाना भी बना कर लाई थी लास्ट्रेम उसे नमक जादा डाल दिया था इस पार तो उस की माम का मैसिज है इसलिए उसके आने के बाल बताएं लगते ही कि मेरी माम ने कुछ टाइम पहले ही पार कलार करवाया वो काफी अच्छे लग रहे थे तुम्हारी माम में मीरी माम की एट लिए देहा खार वह लुटर के है इदर शाओवे जो चैन के आने का वेट कर रहा होता है जैसे चैन आती है तो वो से सोरी करने लगती है कि मैं थोड़ा लेट होगी तो वह कहते कि कोई बात नहीं यहां पर आकर बैठो पर वह कहती कि नहीं इसलिए जिस पॉस में वह बैठा तो वह कहीं लगते कि क्या यह मैं भी तुम्हारा फूस स्केच बना देती हूं जैसी वो उसका स्केच बना रही होती है तो शाओवे की तो उससे नजरी नहीं हट रही होती उसको वो टाइम यादार होते है कि जब यह दोनों पहले गल्फरंड बॉइफरंड हुआ करते थे तब भी चैन इसके सामने बै इती है पर चब उसको श्केस लिकाने जाती है तो हराव उसको स्केच में तक निकाल दे तो बाएबार बनाने को कह रहा होता है अभी चाली ने पता ने कितनीवार स्केच में नहीं आया त heroic just क्या है अब मुझे तुम्हारा स्केश नी बनाना ये लो उसको इसको एने में वाला स्केश बनाकर दे जाती है जो काफी गुस्से में होता है अब वहां से थोड़ा दूर आने के बाद वह पानी में थोड़ा थोड़ा करके खाना पहेंग रही होती तब यह पास में कैट आ हाली है जो मियामियों करके इसे खाना मांग रही होती है तो वह जब गाना देति तो पर कई अब पान को गई थी कि मैं बूरा था तो मुझे समझ आगे इस बाद पर चैन कहीं लगती कि वह बात है तो मैंने गुस्षे में बोली थी इस बात पर शावे कहते हैं कि अच्छा ऐसी बात है तो तो मुझे ना रिजन बताओ मैं तुम से रिजन नहीं पूछूंगा और नहीं हमें तुम करूंगा तो वह कहीं लगती है कि सच में तो शावे कहता है कि हाँ अब इसनी अच्छी बाते सुनकर चैन भी कह देती है कि जो तुम्हारे पास मेरी वीडियो है तुम उससे डिलीट कर दो तो वह कहने लगता है कि नहीं तुम अभी भी मेरा पॉस्टर बनाओगी और जब वह किस तरह वह उसे देख रहाता कैट उठाकर रो दिखाए चाहती है जैसे उसका मॉबाइल मांगते टिकेट के लिए तो उसका अपने मॉबाइल नहीं देता बरके पॉपकॉम पकड़ा कर टिकेट का खुद ही अपने मॉबाइल से कर देता है जब दोनी मुवी देखने के लिए बैठे होते हैं तो रोत उसे कहने लगते हैं कि पहले हमारे दरम्यान कोई भी सिक्रेट्स नहीं होते थे यहां तक कि हम एक दूसे को अपना बाल भी देते थे पर आप तो तुम चेंज होते जा रहे हो ऐसा क्यों है उसकी इतनी बाते सुनकर फैंक भी उसे किस कर ले तो अपर कहने लगता है कि अगर हमारे दरम्यान ब्रेक अप हुआ ना तो वह तुम्हारे जादा बोलने की वज़ा से होगा इसी बात पर उसके साथ खुश होकर मुवी देखने लगती है जब वह वापीस आती है तो चैंट के पास जाती है कि वह किसका स्केच बना रह सकती है कि तुम क्लास में क्यों नहीं आई पर उसका कोई भी रिप्लाइ नहीं आता इधा दूसी तप चैंट दिखाये जाती जिसने पूस्टर बना लिया था और पॉस्टर को खड़े ओकर देख रहे होती पुर अनास्मेंट होती है कि जो भी इंबैसिटर है उनके पॉस पहली आमें यहां से जा रहूंगे कर वो ख्लास से जल्दी से भागते हुए सबसे पहले अपने पॉस्टर को देखता है पूस्टर को देखकर खुश हो कर उसकी पिक भी बनाता है और फिछ चैन को ढूंटते हो उसके पास पहुंच जाता है कि वह काफी ठक चुकी थी यह द इस कौन सी जगा थी चैन तो इस बारे में बात नहीं करना चाहती थी बट वो तो चुपी नहीं हो रहा होता और फिर उसके बास चैन से पूछे लगते कि क्या तुमने मुझे कुछ कहना है बदो क्लास मेट्स हैं तो हम दोनों में से कुछ भी इतना कॉमन नहीं है तो मैंन कितनी कम हो रही है वो उसकी बात नहीं सुर रहा होता बलकि अपने क्यालों में होता है और हमें इसी में दिखाulars आता है कि शावेज़े किसी से प्रामिस भी कर लिया थे कि हमारी कंपनी की छेयल हो और तुम लोगं सुल्ट की छादा है हम इती चीजों को सेल नहीं कर सकते जितना वो अच्छे से सेल करते हैं पर शावे कहीं लगता है कि नहीं हम कर सकते हैं आप पहले क्यों डट जाते हो और भी वहाँ से चला जाता है पर वह तो वापिस आने के बाद भी बस चैन के बारे में सोच रहा होता है जब उसका मुनीटर आ जाता है जिसे देखकर वो उसे जल्दी से चुपाने लगती है और मुनीटर की खाफी जदा तरीफे करने के बाद उसे बातों में लगाकर वहां से फोरम भागने की करतिया पर उसने ये तो देखा है नहीं था कि वो यहीं पर पैट छोड़ गई अब उसके जान के बाल वह बी पासिकर में वहां से चला जाता है उनसे बात कर रहा हृता है उतर आजुंप पशली जाती है जो पानृण कह चल veins, यहां तरभा वोर नहीं वहां से बात हो गई पान दिखा जाते है जहां पर नहीं कि शाए लगते ज़ते हैं जला जाता है शावे तो अपने पीक को देखकर पहचान चाता है जिसके नीचे किसी और की वोड़ी लगाई हुई थी यह देखकर वो से पूछे लगता है कि यह किस ने दिया है तो वह बताएं लगता है कि एक लड़की ने मुझे 100 यूवान दिये इस चीज़ के लिए कि आदे लोगों में बांट आए हो और बाकी की आदे पैसे यही बचते हैं अगर लेने है तो लो तो वो भी जल्दी से पैसे ले लेता है और उसको वो पिक्स दे कर चला जाता है और बैट कर सोचें लगता है कि मिरान उसका मजाख बना कर कितना हंसरी होगी चैनल मिरान को मै मेसेज करके कहता है कि यहां पर इतने बचे आ जाना अब यह मैसेज देखने के बाद वो कहने लगते हैं कि इसके लिए मैंने क्या क्या ने किया अभी इसको कोई भी अकल नहीं आई मुझे फिर से बुला रहा है जब उसकी रूमेट जाओ आती है तो चलती से मिरान उसके पा हाथ भी साड़ पर कर वाँ से चली जाती है उसके जाने के बाद ये भी शुमाओ के पास चली जाते हों के पास है अब यह बात सुनकर शोमियों तो कुछ होरी समझ लेती तो वागर लगती कि नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है जैसा तुम सोच रही हो बलके वह से सारी बात बता देते हैं कि कौन सी वाली वीडियो है अब ये बाद सुनने के बाद शुमियों भी उसके साथ देने के लिए मान जाती है अब जहां पर बैठकर लिलान उसके आने का वेट का रही होते हैं गुसा और होते हैं कि हाफ वार कॉन लेट होता है इतने में पीछे से वो आकर उसे सोरी करता है कि मैं लेट हो गया तो तुमें भी अपनी बोडी पतिहान देना चाहिए पर वार कहने लगता है कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं करना फिर उसको और भी चीज़े दिखाने लगती है कि हमारे क्या क्या प्लैंस है और उसके प्लैंस उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहे होते हैं इदर हमें शोमियों दिखाए जाती है जो स्पीकर लेने के लिए तो आती है पर वो शोवला एक लैप्टॉप ठीक कर रहा होता है जिसके लैप्टॉप में बहुत ही जदा फाइल्स थी और स्पेस बिल्कुल भी नहीं बन रही थी और उस फाइल्स के नाम अजीब इसे वो अपने लैप्टॉप को उपर से बंद कर देता है और कहती है कि कभी भी किसी की पर्सनल चीज़ों को नहीं देखना चाहिए तो वह कहती है कि हम दोनों अर्रट्स हैं ऐसा कुछ भी नहीं है जिसमें तुम इतना शाय फिल कर रहे हो तो वह कहती है कि अच्छा कैसी बात है तो मुझे भी बता दो कौन सी फाइल्स है तुम्हारे लैप्टॉप में तो वह से क्या बताता है कि उसने इसके बारे में भी इंफर्मेशन को लड़ की हुई थी बलकि क्या लगता है कि मैं तो मैं नहीं बता सकता आप शूमियों से कुजा देता करना स्टार्ट हो वह करें लगते कि मैं भी तुम्हारे साफ चाहता हूं तो वह कहती कि नहीं तुम नहीं जाओं कि तुमने क्या मंगवाए मैं भी तो देखो तो ऑसके साथ आजाता जैसे ही उसकी आयोए बॉक्सिस को उठाता था तो मियरान उन पर नेम पड़ लेती जिस पर से पता लग चाता है कि यह तो मेरी पर्सनल चीज़ें हैं तो कहने लगते कि तो क्या हुआ पर इस बार को मिरान नहीं मानती बर्के बॉक्सिक को उठाकर को दिवां से भागने लगती है पर वहां पीछे चैन मिरान का एक पारसर एर गया था जिससे देखकर वो उसकी रोमिट जाओ को द देती हैं और उसमें एक वैडशिट होती है जो बीकुल भी शोमियों को पसंद नहीं आती तो वह करें लगती है कि मुझे नहीं बदा तक कि तुम्हारा टेस्स इतना बुरा है यह देखकर चैन मिरान उसे बताएं लगते हैं कि यह तो जाओ का है वो चलती से उसे बंद कर नहीं नाम पर ना रहा था यह बात सुनकर शूमियों आगे आ जाते हो कहीं लगती कि इसने तुम्हारे पासर को नहीं ओपन किया बलके मैंने किया है जो भी तुमने मुझे कहनत कहा सकती हो और वह तो इन दोनों को बाते सुना कर जाने लगती है दूसी तर शावे दिखा जाते हैं था अपनी बोड़ी को देख रहा होता है था भी वहाँ पर जिया वहां नहीं पर लड़कियों को को कहरी होते है कि चावक के लिए वोकर आपर एक लड़की कह gewoon के साथ साथ पीख ले लो तो वह यह साथ लेनी एक। से चली जाते और अभी चैन गुसा और यह थी कि शावो आज की दिन भी कैसे लेट हो सकता है इतने में शावो भी अपना चैन जैसा से कॉस्ट्म पैंड कर यहां पर आ जाता है जो काफी ज़दा क्यूट लग रहा था यह देखका चैन के मूंसे भी लिकल जाता है कि तुम ब कर चैन भी दूसी लड़की का ने ले लेती है अभोवि उसिनलटी का समझ कर दो से बात करने लगते हो उसके बारे में जुण नहीं है यहुट्व आपने ऊपर से था धुक भी लगाẫnम सकता है तो और स react लघ्द की अवसे करने वाँ एफ यहां शापर उप्छा ही उांस लोग बना सकती हो ये कहकर शाववी को उसकी तरफ भेश देती है उनकी पीखुद बनाने लगती है इसके बाद शाववी कहने लगता है कि मुझे नहीं पता कोई मुझे वोट दे या ना दे पर मैं तुम्हारी जिम्मत आ लिए कि जहां से मर्शी मुझे वोट ला कर दो पि वो सबी लड़कें इसकी तरफ आ जाती है वो लड़का तो भी चारा देखता रहा जाता है उससे इस तरह डांस करते देखकर चैन अपना पास सोचने लगती है जिसमें वो तुथ और टियर खेरे होते हैं तो चैन भी तूर चूस करता है तो वो से पूछती है कि तुमने क कर बचाया मुझे तो ऐसे लगा जैसे तो मेरे लिए एक स्काई से आयोई फैरी हो और जा मैंने स्कूल में तुम्हें देखा ता मैंने देखती तुम्हें पहचान लिया अब ये बाते सुनने के बाद चैन मीरान को तो कुछ भी उस लड़की के बार में नीपता होता शाय कि मैं स्लेक्ट हो गया हूं ये बात सुनकर वह खुश होता है कि मैं डाल देता हूं अब इसी बात के पार दूसर रूमिर भी आ जाता है तो ये सबी बात कर रहे होते हैं कि लड़की को फ्लावर देते हैं अब फ्लावर वाली बात सुनकर वह चैन को मैसेज करता है कि मैं स कुछ होंगी और अगर मैं तुम्हें कहूं कि वो मेरा एक्स बॉइफरेंड है तो क्या तुम यकीन करोगी इस बात पर जरा भी शूमियों की यकीन नहीं आ रहा होता तो वह भी कहने लगती है कि मैं मजाग की कर रही थी अब नेक्स ट्रे आता है तो वह भी शावे की जातेयं फ्लावर देने के लिए यह देखने की बाद ट्रक्रणा फ्लावर देका चली आती मेरी तरफ उसे प्स करड़े नंपाच जैसी वहां से जाने लगती आ तो इतने में जावे को पांपर से लर्टगी थी जब तो वहां उसके पना था यहाद है कि उसने शायों का हाथ भी पक्रावा तो जलती से उससे अपना हाथ साइट पर कर लेता है और एक यूमर पहली होती है कि शावे को फ्लावर से अलर्जी है इस बात के बारे में शायों कहता है कि लड़कियों का फ्लावर का बोलने का चैन नहीं कहा था यह बात स शाओवे बिल्कुर शोक हो चाता है कि चैन उसके साथ ऐसा कैसे कर सकती है अब चैन जो माफी मांगने के लिए होस्पिटल में आई होती है और जैसे ही अंदर उसके रूम से मुनिटर उसका फ्रेंट बाहिर निकलते हैं तो वो जल्दी से छुप जाती है उनकी बाते छुप बिलने के लिए चैनके परायघर क करने लगते अफंठा यहां के लिए तो उसके सामल हो चाहता है है कि मुझे हैं तो किया है तो का에 यहां पर कैसे रहा है तुमने इस पर वह कहती कि नहीं कुछ भी नहीं तो फिर उसके साथ ये जब जाने लगती है तो उसके बैग में एक लाइटर देखती है जिसको देखका वो पूचे लगती कि ये लाइटर तुम्हें किसी ने दीया है पर मैं उस भी जरा सा भी इंट्रस्टेट नहीं हूँ इसलिए में से खौल कर नहीं पढ़ूँगा, शूम्योदी के बाद सुनकर खुश हो जाती है, और हमें जौदी खाया जाती है, जब एक टेपर पे बैठती है, तो लड़का आगे से बोलने लगता है कुछ, तो वो उसे चुपकर वाते हुए कहने लगते हैं, अब इस बात के बाद वो उसे थैंक्स आ देती है, जब उसकी बुक क्योप उसका नहीं पढ़ती है, तो पोचे लगते हैं क्या तुम शीहाओ हो, तो वो उसे बताएं लगते हैं, तो उसकी दिमाग से लिकर लिए रहा था, अब उसे यह याद आता है, कि मैंने तो उसके लिए पॉस्टर बनाया था, वो कहां पर होगा, तो उसी पॉस्टर कर रूणने के लिए वो चली जाती है, फाइनली उसे जब पॉस्टर मिन भी जाता है, तो उसे लेकर वहाँ से भागने लगते रही जगा पर, उस पॉस्टर को खड़े करके, अपने आप से सवाल करने लगते है, कि उसने तो मेरी वीडियो को डेलीट भी कर दिया, पर फीपी मैं अभी भी उसके बार में क्यों सोचती रहती हूँ, अभी यही सब सोच होती तो पीछे से उसका फ्रेंड, शायो आजाता है, जिसे देखकर वो टर जाते हो करने लगती कि तुमने तो मुझे डरा दिया, अब प्यार की बाते चली रही थी तो इतने में वहाँ पर, सी हाओ, जाओ को के साथ रुमेंस करता हो, वह वही तक आ जाता है, अब जैसे शायो, जाओ को देखता है तो उसे कहने लगता है कि जाओ, नहीं हो रहा, यह बात सुनकर शायो कहने लगता है कि तुम क्यों इतना इंबेरस हुई, इंबेरस तो उन लोगों को होना चाहिए था, पच्चेन ने कहां बात सुनी थी, वह भी उसको पॉस्टर पकड़ा कर, खुद आगया कर जाने लगते हैं कि तुम उठा कर लेकर आओ, और फिर अपने रोम तक भी ले आती है देखर, शुम्यों कहने लगती कि तुम फिर से इसे क्यों ले आई हो, तो वह कहने लगती कि यह मेरा पहला कामन है, इसलिए मैं लेकर आई हूँ, और इसका कोई भी मतलब नहीं है, आप शुम्यों फिर से अपने मुबाल पर लग जाती हैं पर जैसे ही, देखते हैं कि अभी भी शाओवे उसे ही देख रहा है, तो वह कहने लगती कि देखो, मुझे सारी रात ऐसा लगेगा कि यह बस मुझे ही देख रहा है, तो वह यह बास सुनकर अपनी तरफ उसका फेस कर देती हैं, और उसकी तरफ उसकी बैक कर देती है, शुमाओ अपने मुबाल पर लगे होती हैं, तो वह बिस से जाकर बाते वगर आप पूच्छे लगते हैं कि कोई इंसान आपको पहले छोड़ जाए, और फिर से जब आपको मिले तो उसके छोड़ने के बाद भी बस आपको उसे की याद आ रही हो, तो यह क्या मतलब होता है, यह बास सुनकर शुमे कहने लगती कि इसका मतलब तो उसको पसंद करने लगी हो, और वो आपको हर जगा पर मिलेगा, इस तरह मेरे साथ मेरे हाई स्कूल में भी होता था, जो लड़का मुझा लाइक करता तो वो हर जगा पर मेरे पास पहुंच आता था, मेरे हर करने के लिए, पर हमारी स्टोरी आगे नहीं बढ़ी क्यूंकि उसकाडमीशन ही नहीं यहाँ पर हुआ, अभी इनकी यह बाते चली रही होती है तो चैन को, एक एमेल आती हुसे पता लगता है कि, हैंचेंग रेस्टोराइन वालों ने उसे इंटर्व्यू के लिए बुलाया है यह पढ़ने के बातो, वो अपनी फ्रेंट के साथ इतना खुश हो रही होती है पर उनकी जब रिक्वार्मेंट पढ़ती है कि, साथ में अपने डिजाइन को भी लेकर आएंगे देखकर तो वो थोड़ी परशान सी हो जाती है, और हमें दोसी तर शावे दिखा जाता है जिसके पास, किलास मोनीटर उसका गिफ्ट लेकर आता है जो अलेक्शन में वो जीता है, पर वो तो अपना गिफ्ट भी नहीं लेता है वर कि उसे कहता है कि तुम ही रख लो, वो तो इतना खुश हो जाता है गिफ्ट लेने के बाद, इतने में श़ावे को मैनेजर कॉल कर अब उसे बताता है के मेरे बास तुम्हारे लिए एक good news और इक bad news है तो वो खने लगते हैं कि आचा रहीं बताओ तो वह से good news भी बताते हैं कि हमाई गंपनियां बच्छा काम कर रही है और हमारा काम भी एक्सप्ट हो चुका है कभी भी मुझे अकेला नी छोड़ता ये भी बिल्कुल वैसा है जबकि अपने पास कार्जर पर फी भी मेरे साथ ही जाना है अम लेक्स ट्रे आता है तो रूट तो वापिस रूम में आ जाती हो देखती है कि रूम में कोई भी नहीं है जब सुमियों आती हो तो उसे कहने काम करवाने के लिए वह भी सिर्फ थोड़ी से पीसिस का इसी वजह से वह हर फैक्ट्री से काम पूछने के लिए चाहती कि क्या आप लोग मेरा काम कर दोगे पर वह 10,000 से नीचे पीसिस लेते ही नहीं इसलिए उसे हर फैक्ट्री मना कर देती है शावे उसका मैजर दिखा है आप यह बास सुनने के बाद वह भी कहा देता है कि यह लिमिटेट पीसिस होंगे जो पूरी दुनिया में सिर्फ 20,000 ही मनेंगे वह कहता है कि अच्छा इसी बात है तो वह भी इसकी बात पर यकीन कर लेता है पर बताता है कि हमें एक दूसरे रेस्ट्रेंट से और्डर उन यह वह को बूला लेता है और बताता है कि इननी रोग औरे यह लोगोहान से बाइट alc जाते होगे देख लेता है उसे देखकर चल्दी से मैनेजर को अपना कैमरा भी पकुरा की चले मुझे तुम्हारे साथ नहीं जाना अब चैन का पीछा करते हुए उसके पीछे पीछे जा रहा होता चैन भी एक लास्ट वाली फैक्टरी में जाती है वहाँ पर चाकर पीसिस के बारे में पूछती है पर ये लोग भी उससे मना करते हैं ये कहने लगते हैं कि आप मेरी आखरी उमी अलकॉhl की पोट तक फ्री में मिर रही थी पहले वह मना करते हैं वैसरी अगले सीन में दिखा जाता है कि वह इतनी जदाव य жизни कर लेती हैं और ब Lat Ber使 १रिक्स लाने को क्यारी होती है और भी ट्रिक्स मगवाने के वाग उनको भी पीछा ती है और साथ मैं उसे यह भी बता रही होती है कि मेरा एक dream है कि मैं हान चेंग में जाओं पर वहाँ पर मेरा जाना ही नहीं हो रहा अगर interview के लिए उन्हों ने बुला भी लिए तब ही मेरे पास कोई design ही नहीं है जो मैं उन्हें जाकर दिखाओं उसे भी अपनी notebook दिखाने लगते हैं कि देखो मेरे designs क्या अच्छे नहीं है जो मुझे कोई भी बना कर नहीं दे रहा अब जब उसके designs को देखने लगता है तो कहने लगता है कि यह तो बहुती जदा यूनीक है ऐसे designs को तो मैंने पहली बार देखा है अब उसकी यह बात सुनकर चैन खुश हो जाते हो कहें लगती है कि तुम कह दो कि मैं जा सकती तो कहते है कि हाँ हाँ तुम जा सकती हो पर इस तरह ड्रिंक करना बंद करो उसको ड्रिंक से रोकर खाने के पैसे देने के लिए जाता है पर उसके जाने के बाद भी अभी तक ट्रिंक कर रही थी अब शाओवे उसे उठा कर होटर की रूम तक ले आता है होटर की रूम में जब लेकर आता है तो उसको बैट पर लिटा रहा होता है जो वो लेट नहीं रही होती पर जैसे उसको अपनी तरफ खेंच लेती जिसकी वए उसके बहुत को सअसु करने की जा रहा हो तो बाइट से आवाज आती है कि क्या तुम सौ Wakay पहली बार दूबार तो जब किस करने लगता है क्या तुम जा रहा हो तो आगे से शौनके करता है याता आ रहा होता है कि उसे ड्रिंक करने के बाद क्या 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 किया यहां तक कि इतने सौंग सिंग किया साथ में शाओवे को भी इंबेरस किया पर किसी ना किसी तरह शाओवे उसे उठा कर लेकर आ रहा था और रास्ते में कहने लगता है कि तुम कितनी भारी हो पर चैन उसकी बास उनका कहती है कि शावे तुम बहुत अच्छे हो ये बास उनका शावे कहता है कि तुम्हें बता लग गया कि मैं अच्छा हूँ पर फिर से वो शावे को बुला कर उसकी चिक पर किस करती है शौवे पहले तो शौक होता है पर फिसमायल करके उसे लेकर जाने लगता है अब इस चीज़ को याद करने के बाद जैसे ही वो उटकर जाने लगती है तो कामवाली अंदर आ जाती जो कहने लगती कि मुझे लगा था कि इस रोम से आप लोग चले गए हो सोरी सोरी में आ गई हो ये कहकर वो वाँ से चली जाती है अब उनके जैसी जाने के बाद शौवे उसे पकड़ को दुबारा से अपने पास लिटा लेता है चैन को तो कुछ समझ नहीं आ रहा होता पर शौवे को सब पता होता है कि वो क्या कर रहा है और बहुत मज़िस इसको हग करने के बाद सो जाता है अब उठने के बाद शौवे जब चैन मीरान के साथ आ रहा होता है तो चैन मीरान उसे रोकने लगती कि तुम मेरे साथ नहीं आओ पर फिपी वो उसके साथ चाहता है जिससे वो कल मिला था वो तो इसे फॉरण से पहचान लेता है और साथ में चैन को भी कहने लगते है कि तुम दुबारा से आगी मैं स्क्योर्टरी को बिलवाता हूँ पर शाओवे उसका हाथ पकड़ लेता है कि ये मेरे साथ आई है अब ये बास सुने के बाद वो भी कुछ चुप उचाता है उनसे बात वगरा करने लगता है अब शाओवे यहाँ पर पर्मोशन के लिए आया था क्यूंकि उसने याँ वीडियो शूट करनी थी और साथ इसाथ इनकी फैक्टरी का नेम भी उपड़ जाना था इसलिए वो भी कहा देता है कि मुझे आपसे फेवर चाहिए यह जो डिजाइन मेरी क्लास में कह रही है यह आप बना दे तो वो कहने लगता है कि हम 10,000 के नीचे नहीं बनाते तो शाओवे कहता है कि चलो ठीक है मैं भी यहाँ से चलता हूँ आप लोगों को कोई भी काम नहीं करूँगा ना ही एक भी पिकलूँगा जैसी वो मांसे जाने लगता है तो वो उसे रोक लेता है कि 8,000 बना दूँगा शाओवे कहता है कि 1,000 यह बास सुनकर वो कहते है कि चलो ठीक है पर अभी भी चैन कहने लगती है कि 20% आफ भी मिलेगा यह बास सुनकर शाओवे उसे देखने लगता कहने लगता कि इतना भी आगे नहीं जाओ तो वो से कहने लगती कि मैं तो मजाग करती 1,000 यह बना दो कि मैंने तुम्हारा इंटर्व्यू लेना है मैं तुम्हें इंटर्व्यू नहीं दूंगी तो शाओवे कहने लगता है कि चलो वो भी देखा जाएगा अब दोनों बास टेंट पर बैट करने लगते है बस की आने का इतने में तो नहीं टूटता वातारा देखते जिसे देखर चैन तो चल्दी से विश करने लगती है कि मैं वहाँ चाहकर फेलना हूँ बलके मैं पास हो जाओ यह बास सुनकर शाओवे कहने लगता है कि तुम कितनी गिरी हो तो वा कहती कि अच्छा तुमने क्या विश की तो वा कहता है कि मैं विश नहीं करता क्योंकि जो भी मैंने पहले विश की वह तो पूरी नहीं हुई यह उसकी बास सुनकर चैन तो वही की वही चुप हो जाती है और उसको पास्ट याता आने लगता है कि जब दोनों ने पहले भी एक तपा तूटता वातारा देखा तो विश की थी तब भी इसने विश का पूछा था कि तुमने क्या विश की और उसने तब भी नहीं बताया था पर आपकी बार ये विश बता देता है कि मैं चाहता हूँ कि हम दोनों सेमी युनिवेस्टी मेर जाएं सेमी मेजर हो और सेमी क्लास हो अब इतना ही कहते है तो चन की बस आ जाती चन तो बस में चली जाती है और शाओवे ने नहीं जाना होता इसलिए वो बस के बाहिर से उसके सासा चलने लगता है और जैसे ही बस चलती है तो मिरान विंडो ओपन करके उसे कहें लगती है कि शाओवे जो भी तुमने विश की या वो तुम्हारी पूरी हो जाए उसकी गे बास सुनने के बास शाओवे काफी स्माइल करने लगता जबके चैन भी स्माइल कर रही थी चैन मिरान दिखाय जाते है जो वापिस आगी थी उसे देखकर शोम्यों पूचे लगते हैं कि जिस काम के लिए तुम गई थी क्या वो तुम्हारा काम हो गया ये बात सुनकर चैनल से बताएं लगते हैं कि पहले मेरा काम नहीं हुआ था पर वहाँ पर शाओवे आ गया था जिसकी वज़ा से मेरा काम हो गया अब वो शाओवे की बात करते हुए का भी बльष कर रही होती है तो शूम बागते होंगी आ रहा होता है जैसे एक के प्राई होता है अ दो ने को यानारी hundred pro क्हाते हैं और तो मैं ने तू पहाते हैं पर आया है। जब दिसने क्लास में पहुंच आती है और सार को भी पता नहीं लगता शाओवे भी कहता है कि हाँ मुझे कॉस्टिन की सार समझ आ गई है ये कहकर वो भी क्लास में चला जाता है तो शाओवे उसे थैंक्स कहने लगते है उसकी हल्प करने के लिए जैसे क्लास सेंट होती है तो हो दो लड़ क्या चैन के बारे में बाते कर रही होती है देखर शूमियो कहने लगती कि अगर तुमने बात ही करने है तो मोग पर बात करो ना इस तरह पीट पीछे बाते करने का क्या फाइदा तो वा कहने लगती है कि तुम्हें क्या पता कि मैं तुम्हारे बारे में बात कर रही हो तो वा कहती है कि हमारी तुम्हें ने देखा इसका मतब तुम्हारे बारे में बात कर रही हो तो वा कहती है कि तुम्हें ने पता कि तुम्हारे बारे में बात कर रही हो तो वा कहती है क बात वो जाओ की तरफा चाहती जाओं क्या तुमने ऐसा का कि चैनल ने चोरी की है तो ऑप कहीं अगया आगे जारी है यह बात सुनकर रोट कहो जाँ कि दौने कि पता होता है कि उसने क्या किया है और बागी सब उसके फ्रेंट्स उसके सपोर्ट करने लगते हैं कि मिरान कभ चाह देती है कि उसने कभी भी मेरी चोड़ी ने की तो मैं इस बात को माल लूँगी मिरांसे तो कुछ बोला है नहीं जाता पर पास में खड़ी लड़का कहने लगते हैं कि मतलब यह बास सच है जो यह बोलनी पारी तो वह से कहती है कि हम इस प्रारे में वापिस जाकर बात क जाती है और जब उसके पीछे जाने लगते है तो शाव यह से रोक लेता है कि तुम कहें दो ना कि तुमने कुछ भी नहीं किया तुम उसके साथ क्यूं जा रही हो पर वह अपना हाथ चुड़वाते हैं काफी गुस्से में बोलती है कि मुस्से बार बार नहीं पूछो य पर कले से ही मिर्रान उसका वेट कर रही होती है और उससे स्री करने लगती है कि मैंने तुम से पूछ बगए तुमारे पैट्स को ले लिया इस बात पर तर्शयों को गुस्सा आ जाता ह guarantee है कि एक पैड्स की वज़ए से तम ने इसको चौडणी बना दिया पर मिरान करने ही कि वो पैट्स में तुम्हें लाकर देने वाली थी पर वो मुझे गुम गए यह बास में कर जाओ करें लगती कि मुझे इस बात पर कैसे यकीन हो कोई भी लिस्ट रो जिसमें वो तुमने परचेस कियों वो दिखाओ उसके पास तो वो भी नहीं थी वो भी गुम हो गई थी शूमियो करें लगती कि जब उसने काए कि वो सचमी तुम्हें देना चाहती थी और बाद में भूल गी देना जब उससे खो गया तो तुम इस बात पर क्यों नहीं यकीन कर रही आप क्या कोई लाकर तुमें दे इतने में उससे यात आता है कि मुझे तो मनीटर ने आकर ब लड़ो मैं नहीं जाना वहां यह लड़कियों वाली चीज लेने के लिए पर शूमियो तो से पकर लेती तो वा कहता है कि चलो ठीक है मैं तब जाओंगा अगर तो मेरे साथ जाती तो वा कहता तो पर वो तो उसके पीछे से भाग चाता है अपने डॉम में और रोम में आन के लिए पहुंचा तो तो वहीं पर उसके फ्रेंट्स लोग भी आ जाते हैं जो से पूछे लगते हैं कि तुम यहां पर क्या करें तो वह पासे कुछ चीज़े उठाकर काउंटर पर रखते तो कहने लगता है कि मैं यह चीज़े लेने के लिए आया था और जल्दी से अपनी से पता था कि तो मैंसे इंसान हो यह कहकर उसकी तरफ वह चीज़ फैंक देती जिसे देखने के बाद वह कहने लगता है कि यह मैं नहीं लाया पता नहीं कैसे आ गई पर फिर से वह अपनी पॉकिट में डाल कर वहां से ले जाता है अब वापिस आने के बाद चैन ने उसको उसकी चीज़ जब आपिस कर दी थी तो वह कहने लगती कि मेरी वोच कहां पर है जिस पर चैन पूछे लगती कि कौन सी वोच तो वो बताती है कि जो तुमने मेरी चोरी की चैन कहने लगती कि मैंने क्यों तुम्हारी वोच चोरी करनी मैंने कोई भी चीज़ चोरी नहीं की रोत कहने रखती कि आप तुम बहुत आगे जारी हो अभी सब उस पर गुसा करी रही होती है तो इतने में एक मेर वहाँ पर आ जाती है जो आकर बताती है कि चोर पकड़ा गया है और जो जो आपकी वोच चोरी हुई थी ना वो भी मिल गई है अब ये बात कहा कर वो तो मासे चली जाती है और बाकी सबको गुसा आ रहा होता है कि कि किसी भी एविडेंस के बगएर इसने हम पर इल्जाम लगा दिया पर वो उनसे कोई भी बात नहीं करते हो मासे अपनी वोच लेने के लिए चली जाती है बाकी दोस्तों से बात वगएरा करी होती है कि हमें पता था क कि तुमने ऐसा कुछ भी नहीं किया होगा इतने में जाओ वापिस आ जाती जिसे देखकर सभी चुप हो जाती है तो जाओ भी चैन के लिए खाने के लिए चीज़ा लेकर आई थी और कहने लगती कि सौरी मैंने गल्ती की है तुम पर इंजाम लगाकर और मैंने तुम्हें करती है पर शोमियों से अभी भी नहीं बुला रही होती तो उसे भी पकड़कर जाओ के पास ले जाती है अब यह चारों दुबाला से दोस्ते बन चुकी थी इसके बाद दिखा जाता है कि उसने चैन पर गलत हिसाम लगाई ये देकर शायों तेक्ता कुश हो जाता है कि मै मैसे माफ नहीं करूंगा और दूसरी तरफ चैन जो ये सोच चुकती है कि उसे क्या मैसिज लिखना चाहिए फिर फाइनली एक मैसिज लिखती है तो वह मैसिज भी उसे अच्छा नहीं लगता कि मुझे माफ करता आगे हार्ट वाले एमोजीज होते हैं जिससे वह सेंड न बहुत ही बूरा लगता है जबकि चैन को शोरी होते हैं कि ये सौंग सुनने के बाद ये तो मुझे माफ करी देगा नेक्सर दिखाया जाते हैं कि हर क्लब ने अपना प्राइस ट्रॉल लगाया होता है महीं पर चैन को शाओवे नजर आता तो वह जल्दी सो उसके पास जा पर तुम तो यहां पर पहले से आ गई तो वह कहने लगती है कि मैं जिसमें जाना चाहती हो मैं इतना सोचा वो जगा ना फिल हो जाए इसलिए यहां पर मैं जल्दी आ गई पर शूमियों को तितना कुछ तार होता है कि देखो कैसे बात करती है अब उनकी तीसी फ्रेंड चली गई थी कि मैंने भी इस क्लब में पार्टिस्पेट करना है यह दोनों जब रह जाती तो इन दोनों का यही होता है कि हम चेयर लीटिंग क्लब में पार्टिस्पेट करेंगे और वहां पर फॉर्म लेने के लिए पहुंच आती है पर शूमियों पर ही फॉर्म खतम हो इस वज़े से वो अपना फॉर्म चेयर मीरान को दे देती है पर चेयर मीरान उसे नहीं ले रही होती तो वो से दखके से देने के बाद अपना प्यारा फेस लड़की को दिखाते हो वे कहने लगती कि क्या मुझे तुम एक और फॉर्म दे सकती हो पर वो तो उसका इतना प पर चेयर लीडिंग में पार्टिस्पेट करना चाते हैं और मैं जाकर सीनियर से बात करता हूं तो वो जब जाकर उनसे बात करते हैं तो उसको एक फॉर्म मिल जाता है और ये बात वो उन्हें आकर बताता है कि एक ही फॉर्म मिला तो उसे वो बताएं लगती कि एक ही फॉ चाहती हूं तो शियों कहीं लगती है के वहां पर सिवारे जानने वाला इसका मतंद तो शीज़ करने के लिए और वह तो नहीं मारी होती है यह दिया होती है चहरा डानस का टाइम आजाते हैं जो इसमें अच्छारां करेगा वहीं रही है और चैन भी छुपके से देख लेघती है कि उसके फ्रम पर क्रोस लगा दिया गया है मतलब उसको डिस्कौलिफाइध कर दिया गया अब यह देखर वह शूम्यो को साइट पर लेकर चाहती है अब पूच रहती है कि मैं फेल नहीं हो सकती क्योंकि इसमें तो मुझे ज कर चैन के लगती कि हमें कुछ और दिखाना होगा तो वह भी अपनी कमाल की परफॉर्मेंस दिखाती है तो बहुत ज़्यादा खुश हो जाता चैन को रखने के लिए त्यार हो गए थे आप इचारी शूम्यों तो वहीं पर आ गई थी वह तो कोच को साइड में ले चाते हो क यह बाद सुनकर से कहने लगते हैं कि तुम क्या यह कहना चाते हो कि आप से एक चीज़ कहना चाती हूं जो आपने चेयर लीडिंग के लिए ड्रैसिस रखी हुए न वह बहुत ज़्यादा बुरे हैं किसी अठी डिजाइनर को रखके बनवा ले यह बाद सुनती चैन तो खेंच करवां से लेकर चाणने लगती चेन को बता होती है कि आज तो बास की पूल का मैच हूंती है सुनने के बार वह भी पूछे लगती कि वहाँ पर क्या शाओव भी होगा अब यह बास सुनकर शूमयो जब उससे देखने लगती तो वह कहने लगती कि मेरा मतलब शाओ होती है यह देखकर चैन सोचें लगती हैं कि उसने तो गोर भी नहीं किया पर यह लोग खुश क्यूं हो रही है और उसके बाद तो शावे बहुत ही जाद अच्छा खेरा होता है और जैसे इनकी ब्रेक का टाइम होता है तो शूमियों तो अपने वाले के लिए पानी लेकर चार होती है और उसके बाद पहुंच दिया तो उससे पानी ले लेता है यह को हुश गताते हैं छी तो इसे ऊंकि मेरी इतनी हाइट है यह बास सुनकर शाओवे भी खड़ा हो जाता कोच को पताने लगता है कि मेरी 188 cm है तो अब शाओवे को भी थोड़ी कम हाइट पतानी पड़ते है पर अभी पी उसने जूटी बोला था कोच को जब नहीं यकीन आ रहा होता तो वह कहने लगता है कि आप इस बात को नहीं मारा होता तो चैन कहने लगती है कि अपने सामने शाओवे को देखो जो तुमसे 15 cm लंबा लग रहा है तो इसका मतब तुम्हारी हाइट यहीं हुई ना कोच भी चैन वाली हाइट को मानकर वां से लिक कर चले चाते हैं शायों को तो गुस्सा आ जाता और वा हान से जब चला जाते तो चैन भी शाओवे के पास खडी हो जाती है और उसकी उसकी हाइट के बारे मीं बात करने लग लगती है अब शुल कर घहरें लाए है पर उसकी यह बातों कर छेंबिए वाटर नहीं ले रहा होता है यह देखका चैन कहती कि मैंने तुम से माफि की बोटल क्यूं ले ली इदा दूसरारां में शूमयों दिखाए जाती है जो शायोंचे की पीछए पीछे आती है तो उसका आगे से पता लगते है कि शूमयों के बारे में पूची होती कि वह तुम्हाजा इसस फ्रेंप ना क्यों होती है हर पार तुमारी गेम देखने के ल जाता है जिसके पास इतनी जदा लड़कया पानी की बोटल लेका खड़ी हुई थी और वो किसी से बोटल दो नहीं ले रहा हुता पर इतने में वहाँ पीछे से चैन आ जाती है जो से आकर इतनी बड़ी बोटल दे रही होती है कि शावे भी एक टाइम के लिए नहीं उठा पाता और उसे समझ भी नहीं आता कि इसने मुझे इतनी बड़ी बोटल क्यूं दी वह तो इसलिए देरी होती है क्योंकि उसे लग रहा होता है कि यह इसी वजह से नराज है कि मैंने उसको इतनी चोटी बोटल दी अब वह तो यह देने के बाद चली जाती है कि अगर तुम पानी की बोटल निका रहे होते हैं कि कौन वीनर होगा किसको जदा बोटल मिली है पर पता लगते कि यहाँ पर दशाओवे वीन है क्योंकि उसकी बोटल सबसे बड़ी थी जैंच अपनी रूमेट को यह सारी बात बता रही होती है खुश भी होरी होती कि मैंने कि इतनी बताया पर शावे कहने लगता है कि अगर मैं तुम लोगों को बता भी दूं तो तुम लोग मेरी बात नहीं समझोगे ये बात कहकर वो ने कुछ भी नहीं बताता चैन जो शूमियों का वेट काई होती है शूमियों भी बाइस से ट्रिंग वगरा करके वापिस आ जाती है उस अगर ऐसान या जो ये अपनी घर के बारे में सोट कर परिशान हो कोई और रीरीजन है इतने में शूमियों खुदी अपने मुपाइल देखते हुए रोने लगती है और रोते हुए अपनी फ्रेंड से कहने लगती है कि अगर कोई इंसान सैड हो तो उसको कैसे हैपी किया जा सकता है अब जो बात चैन बोलती है वो भी उसे बात पसंद नहीं आती वो फिर से अपनी जगा पे बैठ जाती है चैन दिखाए जाती है नेक्स टे वो अपनी प्रैक्टिस की क्लास से केले लेने के लिए आती है तो सर उसको शोम्यो की वज़ा से काफी डान देते हैं क्य जाता है वो से देखका कहना लगता है कि मैं काफीcopar के ला रहा था पर तुम आ जाये ко इदर चैन दिखाया जाती है जो अपनी फ्रेंड शूमियो के पास आकर बैठी होती क्यूंकि उसने भी आज शौची को एक लड़की के साथ देख लिया था इसलिए उसे समझा गया था कि शूमियो का मूल क्यों आफ है वो से कमफर्ट करने लगती है पर अभी भी उसका मूल ने ठीक हो रहा था और वो कहने लगती कि वह पास्केट पूर मैल पी ठीक से लेखे रहा था उसकी नकल बगहरा भी उतारने लगती कि वह किस तर्ण कर रहा था उससे इस तरह देकर चैन भी उसे हक कर लेती है क्योंकि आखिए वो उसकी बेस्फरेंड जू थी इदर बगहरा पढ़े थे उनको देखते हुए बता रहा होता है कि कौन सा अच्छा है कौन सा बुरा है जो दो उसे पसंद आयते वो उसकी डैट को बिल्कुल भी पसंद नहीं आयते इसलिए वो अपने बेटी की कोई भी बात नहीं सूरे होते जबकि शौवे उन्हें हर एक लगते हैं कि ठीक है मैं सब कुछ खुदी कर लूँगा ये बात कहकर वह आँ से चला जाता है अब इदर चैन क्लास में दिखाय जाती ही जहां पर पता लगता है कि शौवे उसको कौन से वाला बुखार हो गया ये बास सुनकर चैन बी को चुप हो जाते हैं पर शायों से से बढ़ते हैं कि तुम कब से ठिके मैं तो वी आ आते हैं ऐसे पूछ रही थी शुम्यों के टèn्दे दिखा जाता है जो अपनी investment की बात करने के लिए आया था अब वो तो इसका काम देकर कहने लगते हैं कि मैं तुमारा इसाथ invest क्यों करूँ तुम अपने dad से जाकर बात क्यों नहीं करते हैं तो वो कहने लगते कि मेरा और अच्छा ट्रीट करती है और आप ही तो मेरी स्पेशल है यह बात सुनकर वो भी कहा देती के चोलो ठीक है मैं भी अगरी हूं तुमारा इसाथ investment करने के लिए यह बात सुनने के पाश आवे तो बहुत ही जदा खुश हो जाता हो कहने लगता है कि अपने husband को इतना च्छा ट्रीट करें होती कि वो भी परिशान हो जाता है कि यह क्या हुआ तो वो उससे पूछी लेता है कि तो मैं मुझे क्या चाहिए कपड़े चाहिए मेक अपप चाहिए पपा कहने लगती है कि मुझे अगर investment करनी है तो करनी है जब उसकी husband नीम आ रहे है कि तुम्हारा नीचे वेट मुनीटर कर रहा है यह बास सुनकर शो में लगती कि मैं बीजियो मैंने नहीं जाना तो वह कहती है कि अगर तुम नीचे ना गई तो उसने बोला था कि वो टॉम वाली से कहेगा कि इस रड़की को बुलवा दें इसलिए तुम खुदी चली जा तो वहाँ पर इतने में चैंक ची आ जाता है अपनी गर्फ्रेंट को डॉम में छोड़ने के लिए तो वह जल्दी से मुनीटर के पास छुप जाती है और जैसी वह अपनी गर्फ्रेंट को छोड़ने के बार वहाँ से चला जाता है तो शो मियों रोने लगती है मुनीटर क जैके दिल तूटे तो कैसा फील होता है उस तरह अपने आप से बाते करते देखर शायों को तो समझ नहीं आता कि इसे क्या हुआ रोत दिखाये जाती है जो खुशो कर वापस रोम में आती है क्योंकि उसके बाइफरेंड उसे फ्लावर ले कर दिये थे और जैसे वहाँ आपर शूमियों आती है तो वो जल्दी से अपने फ्लावर को छुपा देती है चैन शूमियों को काफी मनाने की ट्राई कारियों जह कारी होते हैं कि हम कहीं पर गोमने के लिए चलें इस तरह बाते कहीं होते हैं पर वो हो कहीं पर जाने की लिए तियार नहींघly थी और उसकी नूडल खाने के लिए मांग ले जी जिसको अभी चैनने मुं भी नहीं नह पर वो अपनी फ्रेंड को कुछ भी नहीं कहती वो थोड़ी सी नूडल खाने के बाद कहती कि कल हम शॉपिंग के लिए चलेंगे यह कहकर अपने साथ उन नूडल को भी ले जाती जो बाकी की बच्ची हुई थी तो वो भी उसे खाते हुए चुप करके देखने लगती है शा यह पूछे लगता है कि तुम यह क्या पढ़ी हो मेरी मॉम भी ऐसी बुक्स पढ़ती है मुझे भी बताओ मैं अपनी माम को जाकर बताओंगा इसके बारे में तो वो उसे जैसी नाम बताती है तो जियागो के मुझे तो पानी भी बाहिर आ जाता है क्योंकि वो स्ट्रोड कहने लगती कि निनी ऐसा कुछ भी नहीं हुआ तुम लोग ऐसी कुछ और समझ रहे हो अब जियागो वापीस आने के बाद अपनी स्टॉरी के कमेंट देख रहा होता है और भी नेक्स्ट दिखा जाता है कि श्यूमियो तो जियागो के पास आ जाता है कि स्टॉरी किनी उसी तरफ रूद दिखाए जाती है जो अपने बॉइफ्रेंड फैंक के पास आ रही होती है एक लड़की से पूछती है जो बहुत अच्छा उसको ट्रीट करी होती है यह देखने के बाद भी रूद बुरा नहीं मानती बलके फैंक के पास जाते है कि लड़की कौन है फै प्रूद प्यागे से कुछ भी नहीं कहती है कि मैं तुम्हारे लिए बना कर लाई हूँ अच्छा है ना पहना कर उसकी दोस्तों को भी दिखा रही होती है अब यह सब देखकर फैंक लगते कि तुमने खाना नहीं खाया होगा ना तो कहती कि नहीं खाया चलो खाने के करूंगा इदर दूसरी तरफ शावे दिखा जाते जिसको एक जगा फाइनली पसंद आ चुकी थी वो उसी की मुरमत के बारे में बता रहा होते कि कहां कहां से ठीक करना है वो लोग यह सब काम ले तो लेता हैं पर कहने लगते हैं कि जितना काम जल्दी नहीं हो सकता अगर करवान है तो हमें डॉबल चार्च करना पड़ेगा यह बास सुनकर शावे करने लगता है कि मैंने तो नहीं देना तो वो भी वहाँ से जाने लगते हैं पर जल्दी से मैं जो से रोक लेता है कि आप लोग यहीं पर रोको मैं शावे से बात करता है शावे से कहने लगता है शावे कहता है कि वो देखा जाएगा ये कहकर वो वाँ से चला जाता है अब ही दिखा जाता है कि बास्किट बॉल का मैच हो रहा होता है और दूसी तरफ शुमियो चल मीरान के साथ होती है क्योंकि शुमियो और चल मीरान दोनों ने ही चल मीरान भी चलती से त्यार होने के लिए चली जाते है शुमियो और बाकी सब लड़या डानस करना स्टार्ट हो जाती है और ये अच्छी परफोर्मेंस के बाद बढ़ा से मैं स्टार्ट हो गया था शुमियो जब भी कोई गौल करता था उसे गौल करते देकर चैन सबसे ज़्यदा खुछ उरी होती थी ये देकर शौयों को कुछ समझ नहीं आ रहा है कि इतना कुछ क्यूं हो रही है और मैच में जीतने के बाद शौयों वहाँ से चला जाता है और चैन उसे देखती रहा जाती है क्योंकि वो उससे बात करना चाती थी और शूम्यों का जाने का उसके साथ दिल नहीं था ये देखा है शाओगों भी उसे आकर कहें लगता है कि वो एप्लिकेशन फॉर्मले का जाना ता क्या तो मिरे साथ चलोगी वो काफी जरूरी है ये बाद सुनकर वो दूसरा लड़का कहें लगता है कि उसने बोला ना कि वो थकी हुई है पर शूम्यों उसकी बास उनकर कहती कि किसने कहा कि मैं थकी हूँ ये ज़का वो उसका हाल पकड़ कर वहाँ से ले जाती है चांगों के साथ बाहिर आने के बाद चांगों से पूछ है लगता है कि क्या ये वही लड़का था जिसकी बज़े से तुम सैड थी तो वह कहने लगती कि हाँ पता नि मुझे इससे कैसे प्यार हो गया अब चाहिए को जब बोली जा रहा होता है तो वह से कहने लगती कि मुझे लगता है और दूसी तरफ चैन्मिरान दिखा जाती है जो बाई खड़े होकर शाओवे के आने का वेट कर रही होती है पर वहाँ पर शायो आ जाता है जो उससे आकर पूछे लगता है कि तुम यहाँ पर वेट क्यों कर रही हो किसका कर रही हो तो वो से बताती है कि शाओवे का तो बताता है कि शाओवे तो एक लड़की के साथ towBroon के साथ चला गया ये बाद सुनके चैलमीरान भी उसी तरफ भागते है तो पता लगता है कि कलड़की के साथ होता है जिसका हमें फेस नहीं दिखाया जाता अब ये देखने के बाद चलमी रानमा से चली जाती है और हमें दूसरी तरफ जाओ दिखाए जाती है जो अपने बॉइफरेंड शूसियों के साथ होती है शूसियों अपने बारे में बता रहा होता है कि मैंने इतनी इंटर्व्यूस वगरा की त्यारी की पर क्या फार्ड हुआ एक भी इंटर्व्यू में पास नहीं हुआ जाओ तो उसकी सारी बाते गोगोर से सुन रही होती है और फी दोनिक जगा पर बैट जाते जहां पर बैट कर शूसर से बताता है कि मेरे मॉम्टर चाते कि मैं हॉम टाउन में वापिस आजाओ और वही पर आकर को जूब ढूंडू इसलिए मैं भी चाता हूँ कि तुम मेरे साथ चलो जाओ तो इस पास से मना कर देती कि मुझे वापिस नहीं जाना हॉम टाउन में पर वह उससे कहने लगते कि अगर तुम इने साथ नहीं जाओगी तो मैं तुम से शादी कैसे करूँगा मैं तुम से शादी करना चाता हूँ और अगर सच में तुम में अपना इलादा बना लिया है कि तुम नहीं जाओगी तो मुस्से ब्रेक अप कर लो ये बाद सुनके जाओ कहने लगती है कि हाँ ठीक है ब्रेक अब रेक अब ये बात कहकर वहाँ से चली जाती है और इदर शावी दिखा जाता है जो ट्री के नीचे आकर बैठा होता जहां पर उसने चैन को आने को बोला था वो उसका काफी वेट करने के बाद उसे मैसेज भी करता है कि मैं वही पर तुम्हारा वेट कर रहा हूँ पर आगे से चैन कैने लगती कि मुझे एक काम आ गया जिसकी विज़ा से मैं नहीं आ पाऊंगी ये मैसेज देखने के बाद वो भी वाद से उटकर जला जाता है और इसके जाने के बाद चलमीरान काफी रोने लगती है और इतर दूसरी तरफ शोई जिसन काफी ज़दा ड्रिंग कर ली थी और जैसे ही वहाँ पर जाओ आती तो उससे बोलने लगता है क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि जाओ से देख ले अब जाओ से कहने लगती है कि अगर हमारा ब्रेक अप ही हो गया तो इन बातों का क्या मकसद है ये बात कहा कर वो भी वाद से चली जाती है चैन जो बापीस आने के बाद थोड़ी सैड थी इतने में रूत पीछे से आकर कहने लगती है कि मेरे परस एक गोसी पे आज की शो मियों तो बहुत मज़े से पूछे लगती कि क्या बात है तो वो बताती है कि पहली बात तो ये शाओवे एक लड़की के साथ था और वो लड़की उमर में काफी बड़ी थी बेबी शाओवे को कफी बड़ी लड़कियां पसंद है गेबाद सुन सुनकर चैन काफी जेलस हो रही होती है फिर रूत दूसरी बात बताने लगते हैं कि जाओ अपने बॉइफरेंट के साथ है रूसने ब्रेक अप कर लिया है और वो उससे गेवी क्या रहा था कि प्लीज मुझे ब्रेक अप नी करो जबके रूत ने उससे ब्रेक अप कर लिया इतने में रूत पी आ जाते हो कहने लगती है कि इन बातों का मतब नहीं है जब मैं ब्रेक अप ही कही कि आ गई हूँ अभी आती है तो बाइट से शूसर की आवाज आने लगती है जो इसे बाइब बुला रहा होता है कि जाओ तो मुझे ऐसे नहीं छोड़कर जा सकती उसको बोलते हो विरूत भी जाकर उसे बाइब देखने लगती है और बाकी भी काफी लड़कें उसे देख रही थी इतने में नीचे से होस्टन की आंट आकर उसे कहें लगते है कि तुम यहाँ पर क्यों चिला रहे हैं उन्ची उन्ची यहाँ से अभी वापिस जाओ तुम किस डिपार्टमेंट से हो अगर तुम ना गई तो मैं तुम्हारे डिपार्टमेंट में शकायत लगा दूँगी यह वाद सुनकर वाद से चला चाता है उसके जाने के बाद यह लोग जाओ से पूछे लगते हैं कि तुमने उसे ब्रेक अप क्यों किया यहाँ पर यह एक्जाम देने का क्या फाइदा पॉस्ट कर भी लो तब भी आपको जॉप ने मिलती इसलिए मैं अबरोड में ही जाऊंगी वहाँ जाने के बाद कम से कम आपको जॉप ता मिल सकती है ना अब यह लोग फिर से शाओवे के बारे में जब बात करने लगते हैं तो शाओवे का बनाया हुआ पॉस्टर भी उठाकर चन बाही ले जाती है उसे बाही जाकर रख देती है पर उसे ख्यारे हो कर देखने भी लगती है कि मैं इसको बाही क्यों छोड़ने आई पर नेक्स से रिलेशन करना चाहती है इसलिए वह भी उसके पीछे पीछे जाने लगता है अब आपिस आने के बाद वापने पासल को देख रही होती है पर थोड़ा नर्वस भी थी क्यूंकि उसका इंटरवी आने वाला था शो मियों कहें लगती कि मुझे बता है कि तुम्हारा यह टैस के लिए अब उसकी बातों को वह सुनी जा रही होती है शावे को देखी जारी होती है जावे करें लगते कि मेरी बास समझा गई चलो मुझे बताओ मैंने क्या बोला तो वह करें लगती कि सबकी अपने वेस होते मैं अपने तरीके से कर लूंग। यह कर वहां से च जला जाता है और जब बैट कर चैन खाना खारी होती है तब यह वहां पर आकर शावे आपने इंपोर्टेंट नोट्स उसे दे देता है कि इसे पढ़ लेना और कोई भी जल्दी नया मुझे वापिस देने की यह देखकर वह तो वहां से जला जाता पर उसके जाने के बाद श कर शावे तो बिल्कुल शोक हो जाता है जबके धूसरी तरफ से शायो उसके नोट्स वापिस करने लगता है कि इस नौट्स ने बहुन सब झाने कृलिकर करो क्लस टे उर्ड होती है जिसमें चैनल ने बोला कि अगर मैं अच्छे स्कॉल नहीं रेकर आती और अपनी मेनत उतनी करती तो मैं सबके सामने स्कूल की लेक में स्वीम करूंगी ये बात पढ़ने के बाद शोमियो कहने लगते हैं कि इसमें अब जरा भी नायकीन करने वाली बात ये निये के चैन शाओवे को लाइक करती है दूसी तरफ से शाओवे ने भी इस मेंसेज को बढ़ लिया तो उसको इतना गुसारा होता है जबकि इसको मैनेजर को ज़्यादे इसमें इंटरस्ट ले लाता है इसलिए वो उसकी गल्तियां दिखानने लगता है कि तुम्हें अपनी चैन को भी पते हैं लगता है कि हाँ ये बात तो पूरी क्लास को पता है अब शाओवे को समझ जा गया था कि वो किस वचे से नराज है अब ये सबी दोस्ति एक जगा पर सिंगी करने के लिए आयते वहां पर ना तो अभी दख शूमी होए थी और ना ही शाओवे आया था पर इत्थे में शाओवे आ जाते है जो आते साथी लड़किया उसे देखकर अपने पास बूलाने लगते हैं पर बकाहें लगते हैं कि मैं दर्म्यान में नहीं बैठता जबहुत हो जैसे चैन वहां से उठकर जाने लगती हैं तो वह से पकड़ कर नराज होतों कहती है कि नहीं आप शाओवे ने खाने के लिए स्ट्रॉबरी जमंग वाली थी वह चैन को भी देने लगता कहने लगता है कि तुम्हारी फेवरेट है नो तो वह कहती है कि मैंने अपना टेस्स बदल लिया है तो उससे स्ट्रॉबरी भी निलेती अब सभी स्ट उसको भी पकड़कर उसका दूसरा फेन वाँ से ले जाता है शायों के जाने के बाद शायों को देखता है कि शूम्यू ग्राउंड की चक्कर लगा रही थी उससे देखकर वो देखता रह जाता है और दूसी तरफ हमें चैनल शाओवे दिखाय जाते जो दोना ही कट्टे जा रहे थे चैन तो बहुत ही जदा खुश होती उसे खुश ते एक कर शावे पूचे लगते कि तुम इतनी खुश क्यूं हो तो वो बताएं लगती कि मुझे कैफ़े में खाना एक्टरा मिला था ये बास उनकर शावे कहते कि तुम तो बहुत जल्दी खुश हो जाती हो सब्सक्राइब कर लेते हैं कि शावे उसके सामने किस तरह का भी है करता होगा और अपनी इमेजिनेशन में इतना खुश आती कि हंसले लगती कि देखकर शावे कहने लगते कि कुछ पी नहीं और आमें दुसी तरफ शावे को दिखाया जाता है जो शुम्यों की रुकते सा लिए हैं शुम्यों के लगती कि तुम्हें कैसे पता इस बात के बारे में अब जब उसका सच पकड़ा जाने वाला था तो शावे भी वहां से यह कर भाग जाता है कि मेरा फ्रेंड वो जा रहा है मैं उसे जाकर संभाल लूँ अब उसकी जाने के बाद शूम्यों को कुछ और पूछता है कि तुम मुझे कब लाइक करने लगी जिस पर चैनल बताती कि जब मैंने तुम्हारा स्केच पनाया था तब से मैं तुम्हें दुबारा से लाइक करने लगी और ये भी बताती है कि मैंने वो तुम्हारे वाला पोस्टर अपने रूम में भी ले आई थी त साद में जा ने लगते जब वापिस जाती तो शो में उससे देख कर पूछा लगती है जब बाकी लोग तो जल्दी आ गए ना यह बास उनकर चैन करें लगती कि तो मुझे ड्रेसक्यों में कुछ तो गड़ बर लग रहे हैं पर चैन कहती कि ऐसा कुछ भी नहीं है तो उसे पूछे लगती कि तुम ड्रेस क्यों डिसाइड करी तो वो बताती कि कल मेरा इंटर्विव होना इसलिए तो वो उसको बहुत ही जादा फैंसी वाले ड्रेस बता रही होते हैं पर वो कहते बात देकर वो कहते हैं कि हम तो सिरफ डिसाइनर वालों को रखते हैं यह वाली हमें रिकुर्मेट्स ज़ूरूर चाहिए होती इसलिए हम आपको नहीं रख सकते यह कर वो उसको बहां से भेश देते हैं अब रिजक्ट होने के बाद चैनन एक जगह बैटी होते होते हो यो तो नेम का person भी आता है जो किसी से call पर बात कर रहा हो तर design के बारे में उसी में उसने एक person का name लेना होता है जिसका name उसे याद नहीं आ रहा था अब ये बात सुनकर चैन उसका ठीक वाला name भी बता दे तिर ये भी बता दे कि उसने का काम स्टार्ट किया था वो call वाले person को name तो बता देता है पर call बंदोने के बाद वो चैन के पास आकर बैठ जाता है उसे बात वगरा कर रहा होता है और कहने लगता है कि तुम बहुत ही अच्छी employee होगी ना तो वो बताती है कि नहीं मैं employee नहीं हूँ बलकि मैं student और यहाँ पर interview देने के लिए आई थी ये बात सु शोरी होती कि मैं accept होगी और शावे को भी ये बात बताती है और उसे कहती है कि हम इस जगापर मिलेंगे और जो उसका manager वहाँ पर workers के लिए पानी की बॉटर्स लेकर आया तो उसे देखकर वो कहने लगते है कि इन्हें पानी नहीं बलकि मेक्षिक पिलाओ ये बास उनका व वहाँ से खुश होकर चला जाता है उसके जानने के बाद वो कहने लगते है कि जैसे इसकी लोटरी लिकल आई हो अब की दोनों एक साथ बैट के डिनर कर रहे होते हैं और चैनल से बताती है कि वह कितना खुश है इंटर्विय में पास होने के बाद और उसे ठैक्स भी कहने लगता है कि तुमने मेरी वीडियो क्यों भीजनी थी ये बात को सुनकर चैन लगता है कि क्या तुम मझे स्टार्टिंग से लाइक करते होर rif's को Li Ainch लेना चाहती हूँ ये बार सुनकर शावे उसे कहने लगते है कि प्लीज इस पार फिल नहीं हो ना क्योंकि मैंने चाहता कि मेरी गल्फरेंड सब के सामने अपरी पनिश्मेंट को करें तो वह कहने लगती कि क्यों ना हम अपनी डेट को सबसे चुपा कर रखें ताकि तुम्हें मेरी वज़े से इंबेरस ना फिल करना पड़े शावे उसे मारते वए कहने लगता है कि ऐसा नहीं हो सकता वह कहती कि हाँ हाँ मैं पास हो जाओंगी अब शावे जब घर पर आकर बैठा होता है तो उसकी वही स्टेम मॉम उसके पास आ जाती जिसको सबने इसकी गल्फरेंड बना दिया था वह आकर अपना थाई कल्चा दिखाते होए शावे को भी कहने लगती कि तुम्हें ये ड्रस पहनना होगा जबके शावे उसे मना करते था है कि आप डैड और अपना इतना डिलेशन क्यों शौफ करती रहती है मुझे ड्रस नहीं पहनना तो वो भी कहते कि ठीक है जब तुम्हारी पोकिट मनी कम हो जाएगी ना फिर मेरे पास रोते होए ना आना ये बास सुनती शावे जल्दी से वो ड्रस लेकर पहनने के लिए चला जाता है और जब पहन कर आता है तो उन्होंने उसके लिए खाना बनाया हुआ था और अपनी स्टैम मॉम और डैड को इस तरह साथ में खाते देखकर वो तो खाना लेकर वाहां से उठकर चला जाता है और चैन से कहने लगते कि कल हम थाई फूट खाएं कैसा रहेगा बच्चें कहते हैं कि मैं अपना काम करी हूं मुझे पढ़ना ये कहकर वो उसकी बात के इग्नोर कर देती है और हमें जो दिखाय चाते जो वापिस अपनी माम के पास उनके रेस्टरण में आ गई थी छुटियों में पर उसकी माम और टैड आपस में उनके अपने दूसरे बेटे के बारे में बात करना स्टार्ट कर देते हैं यहां तकि उसके क पूचे होते कि तुमने खाना खाने के लिए वापिस कर पर आना या नहीं आना वह कहता है कि मैं दोसकी पास पार्टी पर हुआने नहीं आना तो वह उसका बनाया वह फेवरिट खाना भी बास से सामने से उठाकर फ्रीज लगवा देते हैं कि वह आकर खा लेगा अब यह बास वह उठकर चली जाती कि मुझे खाना नहीं खाना जब वह बरतर वगरा धोरी होती तो शायद उसका हाफ प्रदर था जो वापिसा गया था और मॉँस से बूच्छे होती कि तुम्हें भूक लगी होगी मैं तुम्हें खाना बना कर देती हो पर वह मना कर देता है और इतना कब से पढ़ना स्टार्ट होगी सुबह से लेकर रात तक पर इस पढ़ने के लिए बैठी होती जबकि इसको तो सोने के लावा कोई भी काम नहीं आता था ये बाते सुनने के बाद उसकी माम करें लगती कि ये डिप्रेस तो नहीं हो गई हम इसको चेकर वाना करते हैं कि हमसे पैसे ले लो पर बाहिर चली जाओ मूवी देखना जो मर्जी करना गे कैकर उसको घर से बाहिर निकाल देते हैं पर घर के बाहिर आने के बाद भी चैन कैरी होती कि मुझे पढ़ना है पर उसके माम रट कहते हैं कि बाहिर करी पढ़ लो अब जो चैन के टै यह वाला बॉक्स रखा हुआ है तुम्हारे लिए अब उसी वीडियो को याद करने के बाद वो भी भाग कर उसी जगा पर जाती जहां पर बॉक्स है दो तीन द्रख के पास जगा खोद के देख लेती है पर मांसे कुछ भी निकलता यह देखकर चैन कहने लगती कि उसे बता करने के बाद जब वो शाओवे के पास आती है पर देखती है कि शाओवे तो काम कर रहा है यह देखकर वो समझने लगती कि शाओवे काफी ज़दा गरीब है जो भी उसने बाते बताई थी कि वो किस कंपनी से बिलाउंग करते है उसका डेट क्या नहीं यह सब तो जूट का फिर मतलब अब इन्हीं बातों को सोच कर शौक और यह होती तितने में उसे शाओवे देख लेता जिसे देकर वो उसके पास आते हैं उसको कुछ पैसे देकर वास्ति चली जाती है पर शाओवे तो उससे पैसे लिने के बाद काफी कुछ था उससे तो पता ही नहीं होता अब चैन मिरान वापिस खुम खुमा कर आजाती है और अपनी माम के पास पैट कर उनसे कहने लगती है कि मेरे पैसे कुछ जादा करते हैं पर उसके माम इस बाद के लिनी मारी होती है तो वा कहने लगते हैं यह सुनकर चल कहने लगती कि मॉम इतने काम 500 पैस तो जादा करें पर उसकी मॉम इस बास से नहीं मानती और कहने लगती है कि तुम किसी रिलेशन में तो नहीं आ गई जो तुम्हारे जादा पैसे लग रहे हैं अब माम की ये वाली बास उनका वर कहने लगती कि माम आपने अगर पैसे नहीं देने तो ना दें इस तरह की बाते तो ना करें मुझसे ये कहकर वहाँ से चली जाती है इदर हमें जो दिखाय जाती है जो सबको लेक्चर दे रही होती है पर एक बच्चा जो उसके लेक्चर को नहीं सुरा होता उसे देखकर जो सबको एक छोटी सी ब्रेक दे देती है और जैसे उस बच्चे के पास आती है तो उसने तो उसका स्केच बनाया हुआ था और वो अपना इंटर भी करवाता है कि मेरा ने डायलान है जौब उसे हैंड्शेक कर लेती है और चैन दिखाया जाती जो आप अपने रैट के पास पहुंचाते हैं लगते हैं कि जो आपके पास पैसे ना उनमें से पैसे मुझे दे दे पर डैट कहते हैं कि मैंने नी देने तो चैन उन से भी नराज होकर जब जाने लगते हैं तो उसके डैट उसको पैसे देने के लिए त्यार हो जाते हैं जब थोड़े से पैसे देते हैं तो चैन उन पैसों से जरा भी साटिस्वाइड नहीं होती एक नोवल के बार मैं बताने लगते हैं कि उसमें क्या स्टोरी थी गे कि एक लटका अपने आपको अमीर दिखाता तो पर बाद में गरीब लिखला अपता नहीं वहां के क्या करेंगी उसे छोड़ देगी या उसके लिए कुछ और रास्ता ढूंडेगी ये बास सुनकर चल कहने लगती है कि मैं तो कभी भी शाओवे को ना चोड़ूँ अब इतना ही कहने लगते हैं तो बाकी दोस्तों का याद करके कहने लगते हैं कि मेरा मतलब वह कभी भी अपने बाटीड को नहीं छोड़ेगी अगर वो गरीब भी है तो फिर खुद ही इमेजिन करने लगती है कि शाओवे को किस तरह टार्ट पड़ते होगी जब वो ठीक से काम नहीं करता होगा यहां तके जब उसे चौब से भी निकाला जा रहा होगा तो मैं भी उसके सामने आ जाओंगे और उसे आकर बचा लूँगी यह कौँगी कि आप क्या लिकानने वाले हो मैं ही इसको यहां से लेकर जा रही हो साथ में उसे पैसे दे दूँगी फिर बाकी दोस्तों की बाते सुनने के बाद के उस लड़के ने उसे ब्रेक अप कर लिया जब उसने को ऐसी हरकत की फिर खुदी इमेजिन करने लगती कि शाओवे मेरे पै में होती है जब अटेनर्स लग रही होती है तो शाओवे का नहीं माते साथ ही वो उसके बारे में कह देती कि वह वाश्यूम गया हुआ है यह पास उनके सर कहते हैं कि उसने लीव ली है अब बाकी सबी बच्चे चैन पहंसने लगते हैं यह देकर चैन कहते कि मुझे गलत होगी और दूसी तब शाओवे दिखाया जाते है जो शौप पर आतर अपने मैजर से कहता है कि ठीक से काम करना है और मैंने अपना हाफ टे ओफ लिया वा था पर अब मैं जा रहा हूं यह कहकर अपना बैक पकड़कर वास से चला जाता है और चैन जो सोच होते हैं कि मैने उसे पैसे दिये थे वो उन पैसों का बुरा ना माझाए मुझे उसे कोई ना कोई मैसेज कर देना चाहिए अब जो भी मैसेज ओच कर लिखती थी पर उसे उसे सेंड़नी कर पाती थी पर इतने में पीच्छा से शाओवे आ जाता है जिसकी आवास सुनकर वो उससे अपने पैसे मांगने लगती है कि जो मैने तुम्हें सुबा दिये थे शाओवे कहते है क्या एक सच में गरीब है और कोईंस वो गयरा गिनने के बाद तो और भी यखीण हो गया था इसलिए वो कहने लगती है कि तुम रहने दो अगर तुमारे पास पैसे नहीं यह कहकर वहाँ से भाग जाती है जबकि शाओवी को समझ नहीं आता किसी क्या हुआ और नेक्स रे चैन अपनी इंटर्शिप के पहले दिन डारेक्टर के साथ मिटिंग में बैठे होती है डारेक्टर साब के काम को देख रहा होता है कि तुम लोगों ने कैसा काम किया इतने में उसकी नज़र चैन पर पढ़ते हैं कि यह यहाँ आई है उसका काफी अच्छ से वैलकम का रहे होते हैं यह देखर उसके एक सीनियर तो जैलस हो गई तो और कहाएं लगते है कि यह तो इस मेजर से भी ने जिस मेजर के लोग यहाँ पर रखे चाते हैं तो यह यहाँ पर क्या ही करेगी यह बात सुनकर डारेक्टर कहीं लगते कि इसी कोई भी बात ने चाहिए उसने इस चीज में मेजर ने किया पर उसका इस चीज की सारी इंफर्मेशन है अब यह बात सुनकर वो लड़के चुप हो गई थी पर चैन को तो पता था कि वो उसको काफी टाफ टाइम देने वाली है जब अपनी जॉब के पहले दिन से वापिस आती तो उसकी फ्रेंड्स उसे पोचे लगती कि जॉब का पहला दिन कैसा रहा तो वो बताएं लगती कि बस एक वहाँ पर सीनियर है जो मुझे पसंद नहीं करती पर इतने में चैन को उसी नॉबल का याद आते तो वो पोचे लगते कि नॉबल में आके क्या वना तो वो बता दियें कि उसने उस लड़के को नहीं चोड़ा चाहे गरीब हो या मीर उसकी बर के हेल्प के किसी क्लाइंट से मिलवाने में उसकी सारे मसलों को सॉल्फ कर दिया जिसके बाद वो अमीर हो गया अब चैन भी उनकी बातों के बाद सौच रहती कि वो भी किससे मिलवाएगी और शाओवे के भी सारे मसलों को सॉल्फ कर देगी फिर से नेक्सर जब कमपनी में काम के लिए आती है तो वही पर उसे शाओवे का मैनेजर मिल जाता है जिससे देखर वो पुछे लगते है कि आप यहाँ पर कैसे और इस तरह की बात करती है जिसकी बास सुनकर मैनेजर समझ चाता है कि शाओवे ने जो इसे जूड बोला कि वो गरीब है मुझे भी उस ट्रामे को कंट्यूनर रखना चाहिए इसलिए वो अपनी तरह से कुछ बाते बना देता है और फिर इसे पुछे लगता है कि तुम यहाँ पर कैसे बताती है कि मैं यहाँ पर जॉब करती हूँ तो उसे पुछता है कि किस डिपार्टमेंट से इतने में पीछे से डिरेक्टर यू आ जाता है जो बताएं लगता है कि यह मेरी डिपार्टमेंट में काम करती है ये बास सुनकर मैं जरू उससे बात करने लगते हैं दोनों में थोड़ी सी बहस भी हो जाती है जिसको देखकर चैन तो माँसे भाग जाती है और छुपकर अपने दोस्तों को घुरूम में मेसेज करने लगते हैं कि ये बिजनिस की बाते तो बहुत ही जादा पॉलिटिक्स जैसी होती हैं दोनों मिल जाएं तो आपस में लड़ना स्टार्ट हो जाते हैं अब इनकी मीटिंग होती है डिरेक्टर वहाँ पस अभी काम को चेक कर रहा होता है पर किसी का भी काम उन्हें पसंद नहीं आ रहा था और जैसे चैन का नेम लेता है तो चैन भी उनकी तरफ डर कर देखने लगती है किया पता नहीं यह क्या बोलेंगे पर डिरेक्टर यू कहने लगते हैं कि तुम्हारा काम मुझे अच्छा लगा इसलिए वह चैन को ही इसका में राइटर बना देते हैं यह देखर सेन तो फिर से कहने लगती ही कि यह तो अभी नियू है इसी तो क कैसे जानती हो तो वह कहते है कि मैं एक तो बार उससे कभी कबार मिल लेती हूं तो फिर से पूछता है कि तुम शावे को जानती है तो वह कहते है कि वह तो तो तुम्हारे साथ तुम्हारे मेजर में है ना तो वह कहने लगते है कि हाँ वो मेरा क्लास फैलो है पर मैंने यह का कि मैं उसको नहीं जानती, ये नहीं का कि मैं ये भी नहीं जानती कि वो मिना class fellow है अब normal class fellow सुनकर Mr. U से वाँ से जाने को कहते हैं और सोचें लगते हैं कि ये इसका normal class fellow तो नहीं हो सकता अब चैन अपने काम के बाद शावे को चुके से देखने के लिए आते हैं कि वो कितना काम कर रहा है और फिर इसी बारे में बात करने के लिए शायों के पास जाती हो से कहने लगती कि तुम्हारे रोम में ऐसा क्या है जिसमें मैं तुम्हारी हेल्प कर सकती हूँ इसलिए रात में आकर हिसाब लगा रही होती कि इनका रूम कहाँ पर होगा और बाई खड़े होकर अपी सोच रही होती तो वहाँ पर शायो आ जाता है जो से आकर कहने लगते कि कल हमारे बास्केटपॉर्ड का मैच है क्या तो महाँ पर आओगी यह बास उनका वह कहती कि कल मैं नहीं आपाऊंगी तो मैं स्पोर्ट करने के लिए वहाँ पर शूम्यों आ जाएगी यह बास उनका वह कहता है कि चलो ठीक है और यह भी खुशोग कर जारी होती कि कल मुझे मौका मिल जाएगा इनके रूम में जाने का और दोसी तर शावे दिखा condem जाते जिसके पास मैनेज़र आहरा कर उसे बताताही कि आज मुझे चैन मिली थी और मैने भी तुमारे ड्रामे में तुम्हारा साथ दिया तो वह कहता है कि कियसा ड्रामा तो वह कहने लगता है कि गरीब होने का ये बास उनका शावे कहने लगता है कि मेरी चैन को मेरी गरीब होने या मीर होने से कोई फरक नी पड़ता वो तो बहुत ज़्यदा क्यूट और क्यार करती है शावे चैन को मैसेज करता है कि कल क्या तुम फ्री हो कि मैं उनके साथ पिक नहीं बनाऊंगा तो इसका मतम नहीं बनाऊंगा अब नेक्स रहा जाता है जहांपर उसके फैंस आयोए थे उनसे बात वगरा और शौप के आपनिंग के बाद बाहिर आ जाता है जन्मीरान दिखाए जाती है जो शाओवे के डॉम से जाने का वेट करी होती जैसे वो चले जाते तो ये भी फुल टॉम बॉय बनकर इनके डॉम में आ जाती है लड़कों से कॉस्टिंग करने के बाद वहाँ से चली भी जाती जब के लड़कों को पता भी नहीं लगता कि ये तो एक लड़की थी अब शाओवे के रूम के बाई पहुंचकर उसके रूम की कीस को भी टून लेती क्यूंकि उसको पता था कि उसने कहां पर चुपाई होंगी रूमें जाने के बाद उससे पहले तो समेल आती है काफी जादा अब ये देखका वो जल्दी से रूम की सफाई करना स्टार्ट हो जाती हो काफी अच्चे से रूम साफ करती है हर एक काम करने केबाद, भाँ से वापस भी चली जाती है, और इसके जाने के बाद, शायो और शायो और शायो गो वापस आजाते हैं रोम में, जो आकर डेखते हैं, कि हमारा रोम हो इतना साल, ये सब देखने के बाद उन्हें तो लग रहा होता है, कि ये मिस्ट्रीवर ने कि याओ कई इवर की मिस्ट्रीवर किसी और को नहीं बलकि चैन्ड मीरान को समर्चता सुझ इसलिए ँसी ये जान पहुंचाताना अब चैन्ड मीरान जब उसकी बात द explains हो नहीं हो थी तो साथ लिए ओसमिस्क्री का नेम पता लए तста रहुआ और पूछे लगते कि क्या शाओवे को भी पता लगया तो वा कहने लगता है कि नहीं अभी नहीं पता लगा चैन कहा लगती कि प्लीज उसे मत बताना ये भी कहते है कि ठीक है मैं तुम्हारा फ्रेंड होना तो उसे क्यों बताऊंगा और मिस्सरिफल को ये भी बोल देना कि सैंडर्स भी खराब है और साथ यसाथ वाएर भी खराब है तो उसे भी ठीक करते चैन कहते कि ठीक है तो मेरा काम करना मैं तुम्हारा काम कर दूँगी इदर हमें शाओ को दिखाय चाथा जो शूमियो के पास होता है और श्यूमियों को खाते देकर बोचे लगता है कि क्या तुमने अपनी डाइटिंग छोड़ती तुम्हारी एकसिज़ा इस कैसे चारी तो वह कहती कि की मेरा रिवॉर्ड है जादा एकसिज़ा इस करने का ये कहते दोड़ा सा खानां से भी दे देती है तो वह भी इसके साथ बैट का खारा होता है अब हमें चैन दिखाए जाती है जो दुबारा से नेक्स टे उनका रूम साफ करने के लिए आ गई थी इस पार भी वो रूम साफ करने के बाद बाहर से चली जाते है और उसके जाने क के बाद तीनों लड़की रूम में आ जा तुराने के बाद अपने रूम को साफ देकर हर एक चीज़ को देख रहे होते हैं इसे में शावे को एक स्लीपर मिल जाता है जिसे पैन कर वो अपने दोस्तों को दिखाएं लगता करें लगते कि कैसा लग रहा है क्योंकि शावे को इस बाद का पता लग चुका था कि मिस्रीवर कोई और ने बलके चैन है बाकी लोग पुछे लगते हैं कि तुम्हें कौन लगती है पर वो कहने लगते हैं यह करकर वो उन्हें नहीं बताता और चैन दिखाए जाती कि आज कल तो मिल्मत्ता ठक क्यों जाती हो यह भी उसे क पहुँचते हैं तो वहाँ पर थ्री एक्स्टर स्लीपर्स थी जिसमें से एक ये वाली तो इसका मतलब शावे के लिए कोई लड़की छोड़कर गई है जो इसकी काफी बड़ी फैन है चैन की तो ये बात सुनकर होड़ जाते हैं कि ये शूस तो वह ही है जो ये छोड़कर आ गई और शावे भी किसी से काम नी था वो भी उसी शूस को इसक्यागे कर रहा होता जबके चैन इस पर गौर नहीं कर रही हो तो इतने में क्लास में सर आ जाते हैं जो इन्हें पढ़ाने के लिए आए थे पर वो शावे को दूसी तरफ अपनी टांग लेकर जाते हुए देख रहा होता है यह देखकर मैंचर पूछे लगते कि क्या यह स्लीपर तुम्हारी गर्फरेंड ने तुम्हें दिया तो वह करता है कि हां तो मैंचर भी इसके पास में बैठ जाते हैं तो शावे से बताएं लगता है कि हम दोनों एक तो इसको डेट करें पर उसने ये ब बाइर तो बाहर से बच्चे खड़ें लगते उसकी पिक्स और वीडियो बना लेते हैं अब वहां जगा से अपना मुझ उपाई थी इतने में वहां पर शावे भी पहुंचा आता है शावे से देखकर स्माइल करने लगते कि चैन तो वहां पर क्या कर रही हो अब चैन किस तुम अभी नीचे नहीं आओगी तो हम तुम्हें और उस लड़के को भी पनिश्मेंट देंगे जिसके लिए तुम यहां पर आई अब सबी बच्चे बोलने लगते हैं कि कौन है वो कौन है वो और शावे भी सर को बताने लगता है कि यह मेरी गल्फ्रेंड है परीते में उसे कुछ भी नहीं कहता बलके कहें लगता कि मुझे तुम्हारी कितनी फिकर हो रही थी आप नीचे आजाओ वो नीचे तो आती है पर शावे को नहीं बुलाती बलके शायों के पास जाकर खड़ी हो जाती है अब चेकिंग वाले सारी से कहें लगते हैं कि आएंदास ऐसी कोई भी हरकत ना हो और पनिश्मेंट मैं तुम लोगों को बाद में दूँगा ये कहकर वो वासी चले गए थे अब जो शायों चैन को साइट में ले आता है कि तुमने में इसाट ऐसा क्यों किया तुमने सब की सामने ये क्यों कहा कि तुम मुझे अपना लफ कंफेस करने आई थी जबकि तुम मेरे पास नहीं बर्के शावे के पास आई थी ना तो वह कहीं लगते कि तुम अभी बोल दो तो वो उससे फिर से उसकी हाट के बारे में बात करने लगती जिसके बाद तो वो उससे कोई भी कॉस्चन वगरा नहीं कर पाता और वहां से चला जाता है अब इसकी डौम वाली फ्रेंड्स को भी पता लग चुका था कि ये कहां पर गई थी और क्या कर रही थी पूछे लगती कि क्या ये बास सच्च है कि तुम शायों के लिए वहां पर गई थी तो वो कहें लगती कि हाँ वो ता अपनी दोस्तों को भी असल बात नहीं बताती उनको ये बात हजम तो नहीं हो रही होती पर फिर भी इस बात को माल लेती है और इते में चन की पनिश्मेंट का भी उसको नोटिफिकेशन आ जाता है कि उसने क्या करना है यही कि सफाइया वगरा करेगी और दोसी तरफ हमें शायों दिखा जाता है जो बास्किट पॉर ख काफी तंगा गया था अब जहां पर शायों आया हुआ था वहीं पर शोम्यों इसे मिल जाती है जो उसको काफी जदा घूर कर देख रही होती है यह देखकर शायों कहते कि मुझे समझ नहीं आ रहा कि चैन तुम्हारे साथ कैसे प्यार कर बैठी है तुम में ऐसा क्या है त दूसी तरफ हमें शावे दिखा जाते है जो कमपनी में तो आता है पर वहाँ पर देखता है कि गार्ड एक लड़की के साथ काफी बाते कर रहा होता है क्यूंकि वो दोने एक दोसे को डेट कर रहे थे और शावे को देखते साथ यह लड़की कमपनी में काम करने के लिए पर शावे उसे रोक लेता है और कहें लगता है कि अगर तुम दोने उसे को डेट करे हो तो इस तरह चुपा चुपा कर क्यों करे हो बलकि सब को दिखा कर करो और यहां तक कि टेका ओफ भी ले लो एक दूसे के साथ टाइम स्पेंट करना चाहिए तुम दोनों को अब कार्ड पूछे लगते हैं कि क्या सर हम सच मेडियो ओफ ले सकते हैं तो वह कहें लगता है कि अगर ना लिया तो कर मैं तुम लोगों को फायर कर दूँगा यह कहकर वह वासी चला चाहता है क्यूंकि वह काफी गुसे में था चैन की वज़ा से अब वो कंपनी में तो जा शावे उसकी बास उनकर वहां से चला जाता है और बापीस आने के बाद यह सारी बात अपने मैनेजर को भी बताता है वो भी कह रहा हुता है कि यह ऐसा कैसे कर सकती है पर शावे कहता है कि आप तो मुझे सारी दुनिया को बता नहीं होगा कि वो मेरी गर्फरेंड है और इ अकेली फिल करी थी इसने मुझे कोई चाहिए था मैं भी किसी के साथ रुमेंटिक बाते करना चाहती थी तो उसकी दोस्तों से कहने लगते हैं कि हम समझ सकते हैं कि इस बात के बाद चलो नहीं रियल बात बता देती है कि असल में शावे और मैं डेट कर रहे हैं यह बात सुन में मिलो यह एक अकाउंट डन स्टार्ट कर देता भी सुनकर चैन भी एक सेकेंड के अंदर यहां से भाग कर जाती है जबके शूम्यों से देकर कहने लगती कि इसे तो बुखारता इतनी देश कैसे भाग सकती है चैन शावे के पास पहुंच जाते हैं कि तुमने मुझे य पहला ऑप्शन है पहला औप्शन के के इस डाकिट को पहना है और मेरे साथ यूइक के पान्च डिते हैं जिस पर चैन कहता है कि दस चक्कर लगाने का ये बात कहाएकर वह वाँ से जाने लगता है कि अब ये तुम पर है कि तुम क्या करोगी चैनल भी पीछे से भागते हो वे शावे का आकर हाथ पकड़ लेते हैं साथ में उसने उसकी जाकिट भी पैन ली थी क्योंकि उसने पहला उप्शन उसका मान लिया था ये देखकर तो शावे भी खुश हो जाता है जैसी आगे चाते हैं तो वहाँ पर शायो बैठा हुआता जिससे देखते साथी चैन शावे का हाथ छोड़ देते हैं पर शावे भी उसका हाथ पकड़कर उसे दिखाएन लगता है कि अब ये मेरी गर्फरेंड है चैन उसे बताने लगता है कि हमने एक दूसे को पहले भी डेट क्या हुआ हाइज स्कूल से इस बात का मुझे पहले से पता है तो शाओवे बताथा है कि हाँ मैंली से अभी बताया वो उसे मनाने लगता है कि तुम मान जो जबके शाय करें लगता है कि मेरी इमेज को साफ करो कि तुम मिनी कल्फरेंड नही wed जैन तू इस पार से मनना कर देते है पर जावे कहता है कि हाँ ठीक है तुम्हारे लिए भी कर देते हैं तो उसको कहता है कि हम दोनों की साथ में पिक बना कर अपलोट कर तो जिससे लोगों को खुदी पता लग चाहेगा कि हम दोनों रिलेशन में हैं इसी के पार वह इन दोनों की पिक्स वगरा बनाने लगता है और